नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। और आज Computer Science की जो हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं अपने Devotion चैनल पे, तो आज उसका सा-, सातवां सेशन आज स्टार्ट होने जा रहा है। और आज का टॉपिक जो है वो है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का। काफ़ी सारे कमेंट हमें मिल रहे हैं कि 28 तारीख तक ये syllabus कंप्लीट हो जाएगा या नहीं होगा, पूरा हमें पढ़ाइएगा। तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा, पहले तो मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपका जो प्यार हमें हिंदुस्तान के कोने-कोने से मिला उसके लिए सभी को, आ, दिल से हार्दिक आभार आपका, हार्टली आपको thank you. और दूसरा मैं बताना चाहूँगा कि बीच में छोड़ने वाला कहीं कोई कंसेप्ट नहीं है। आपको जितना भी आपसे जो भी प्रॉमिस किया गया है वो सारा मैटर आपको मिलेगा। और कोशिश यही रहती है, एक अध्यापक जो होता है, एक टीचर जो होता है, उसकी कोशिश यही रहती है कि स्टूडेंट्स का जितना हो सके उतना हम भला कर पाएँ, जितने संसाधन हमारे पास में है। चलिए स्टार्ट करते हैं इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। तो आज का जो टॉपिक है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपने पिस-, इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था binary to decimal, decimal to binary कैसे बदलते हैं, हिस्ट्री जनरेशन हम डिस्कस कर चुके हैं, सीपीयू बूटिंग और इसके काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में हम बात कर चुके हैं। ये जो टॉपिक है आज का इनपुट आउटपुट डिवाइसेस का, तो ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सारे जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें से क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होती क्या है। तो इनपुट आउटपुट डिवाइस की अगर हम बात करें तो इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होता है कि वे यंत्र, ऐसे डिवाइस जिनके माध्यम से Computer में कोई भी चीज़ एंटर कराया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, इनपुट डिवाइस कहते हैं। और वे यंत्र, ऐसी डिवाइस जिसके माध्यम से Computer में जो भी इंफॉर्मेशन है उसको आपको प्रदर्शित किया जाता है, आपको दिखाया जाता है, वो क्या कहलाता है, आउटपुट डिवाइस कहलाती है। जैसे मान लीजिए कहीं पे कोई घटना हुई और कहीं पे कोई भी घटना हुई तो मेरी आंखों ने उसको देखा, तो आंखों ने क्या किया, इनपुट डिवाइस का काम किया। माइंड ने क्या किया, सीपीयू का काम किया, प्रोसेस किया। और मुंह जो है वो क्या कर रहा है, बोल के हम किसी को सूचना दे रहे हैं। तो ये आउटपुट डिवाइस हो गया माउथ हमारा, और आईज क्या हो गई, इनपुट डिवाइस, और माइंड क्या हो गया, सीपीयू हो गया, प्रोसेसर हो गया। तो अब क्या है, इनपुट डिवाइस क्या करती है, इनपुट डिवाइस के माध्यम से हम Computer में क्या करते हैं, कोई भी चीज इनपुट कराते हैं। और आउटपुट डिवाइस के माध्यम से क्या कराते हैं, आउटपुट। तो आउटपुट किसके माध्यम से आता है, आउटपुट डिवाइस के द्वारा। और इनपुट डिवाइस से क्या आता है हमारा इनपुट, मतलब Computer में कोई भी चीज एंटर कराते हैं। जैसे मान लीजिए हमने लिखा टू प्लस टू फोर, तो टू और टू जो है वो क्या डेटा हो गया, जिसको हमने क्या कराया, इनपुट कराया। और प्लस क्या है, ये, ये प्रोसेस है, ये क्या है, प्रोसेस। और ये हमारा क्या है, ये आउटपुट है।
ठीक है। तो Computer में जो भी कुछ डेटा, आंकड़े जो भी होते हैं, रॉ फैक्ट्स, फिगर्स, जो भी कुछ हम इनपुट एंटर करते हैं वो क्या कहलाता है, इनपुट कहलाता है। और जिन डिवाइस के द्वारा करते हैं वो क्या कहलाती हैं, इनपुट डिवाइस कहलाती हैं। और आउटपुट डिवाइस का मतलब जो इन्फॉर्मेशन को शो करे, चाहे वो सॉफ्ट कॉपी में हो। सॉफ्ट कॉपी का मीन्स जैसे मॉनिटर पे आपको आउटपुट दिख रहा है तो वो क्या है, सॉफ्ट कॉपी में। और अगर आपको प्रिंटर पे कोई चीज़ प्रिंट होके आ रही है, कागज़ पे अगर क्या है हार्ड कॉपी के रूप में आपको मिल रहा है तो वो क्या हार्ड कॉपी आउटपुट होता है। सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दो तरह के आउटपुट होते हैं। अगर आपका क्या है Computer में चल रहा है, स्क्रीन पे आप देख रहे हो उसको, तो वो क्या है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट है। और अगर पेपर पे प्रिंट होके आ रहा है तो क्या है हार्ड कॉपी आउटपुट होता है। ठीक है, तो इनपुट डिवाइस वो जिनसे हम Computer में या किसी भी चीज़ में एंटर करते हैं डेटा को, और आउटपुट डिवाइस जिससे डेटा को दिखाया जाता है, दर्शाया जाता है। अब देखिए कौन कौन सी इनपुट डिवाइस होती हैं और कौन कौन सी आउटपुट डिवाइस होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहला तो आपको ये पता होना चाहिए कि इनपुट डिवाइस में कौन कौन सी डिवाइस आती हैं। डिवाइस मीन्स यंत्र जिसे हम कहते हैं। ठीक है, तो इनपुट डिवाइस में क्या क्या आता है और आउटपुट डिवाइस में क्या क्या आता है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि इनपुट डिवाइस में क्या क्या आता है। तो इनपुट डिवाइस में अपना कीबोर्ड आता है, माउस आता है, स्कैनर आता है, OCR means optical character recognition, not reader. यहाँ पे क्या होगा, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन होगा। MICR magnetic ink character recognition, optical mark reader, यहाँ पे क्या कहा जाता है इसको reader, barcode reader, joystick, touchpad, graphic tablet oblique digitizer, light pen, track ball, stylus, digital camera, microphone और बायोमेट्रिक मशीन। ये सारी डिवाइस जो है वो किसमें आती हैं, इनपुट डिवाइस में आती हैं। एक एक डिवाइस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट इसके बाद में हम बात करते हैं कि आउटपुट डिवाइस की कौन कौन सी होती हैं। आउटपुट डिवाइस में क्या आता है आपका, मॉनिटर आता है, जिसे हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट या क्या कहते हैं शॉर्ट में बीडीयू, विजुअल डिस्प्ले यूनिट इसको कहा जाता है। ये आपका आउटपुट डिवाइस में आता है। मॉनिटर जो होता है वो, प्रिंटर जो होता है वो आपका आउटपुट डिवाइस में आता है, प्लॉटर जो है वो भी आपका आउटपुट डिवाइस में आता है, प्रोजेक्टर है, स्पीकर है, ये सारी डिवाइसेस जो हैं वो आउटपुट डिवाइस में आती हैं और सबके बारे में एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट इसके बाद में इनपुट आउटपुट डिवाइस में दोनों में क्या आता है, तो देखिए ये वाली जो डिवाइसेस हैं ये सारी डिवाइस किस में आती हैं, इनपुट आउटपुट दोनों में आती हैं। जैसे टच स्क्रीन वाली होती है तो टच स्क्रीन में क्या होता है, आप इनपुट भी कर रहे हो, उसमें निर्देश भी दे रहे हो, इंस्ट्रक्शन भी दे रहे हो और आउटपुट भी आपको टच स्क्रीन पे मिल रहा है। आपका फोन होता है मोबाइल फोन, वहां पे क्या करते हो आप इनपुट भी देते हो टच स्क्रीन पे और आउटपुट भी आपको दिखता है, तो वो किस में आता है, वो इनपुट आउटपुट डिवाइस दोनों में माना जाता है। तो टच स्क्रीन वाला जो होता है वो किस में माना जाता है, इनपुट आउटपुट दोनों में माना जाता है, ठीक है ना। ये मॉडेम जो होता है, मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर, ये भी किस में माना जाता है, ये इनपुट आउटपुट दोनों में माना जाता है, क्योंकि मॉड्यूलेटर का काम होता है संचरण करना, मॉड्यूलेट करना मीन्स सिग्नल को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पे भेजना, और डिमॉड्यूलेट का मीन्स होता है कि कहीं से सिग्नल अगर हमारे पास में आ रहा है, कहीं से सिग्नल अगर आ रहा है तो उसको रिसीव करना, ठीक है। तो मॉड्यूलेट करना, डिमॉड्यूलेट करना, ये दोनों ही काम किसके होते हैं, मॉड्यूलेटर, डिमॉड्यूलेटर, मॉडेम के। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है, मॉडेम स्टैंड्स फॉर और मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है। फैक्स मशीन जो होती है, फैक्स का पूरा नाम होता है फैसीमाइल मशीन, ठीक है, ये फैसीमाइल मशीन। तो ये फैक्स मशीन जो होती है इसमें क्या होता है, इधर से हम एक साइड से दूसरी साइड पे हम फैक्स भेज सकते हैं और वहां से अगर कोई आता है तो हम क्या कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। तो फैक्स मशीन भी किसमें आता है, इनपुट आउटपुट दोनों में आता है, ठीक है। एनआईसी कार्ड जो होता है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो होता है, जिससे हमारा डेटा आना, डेटा क्या होता है, हम रिसीव करते हैं और सेंड करते हैं। तो नेटवर्किंग के लिए काम में आता है हमारा नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो हमारे सर्किट पे पीछे लगा रहता है सीपीयू के, तो वो भी किसमें आता है, इनपुट आउटपुट डिवाइस में आता है। वेब कैमरा जिससे हम चैटिंग करते हैं, जैसे आपने देखा होगा वेब कैमरा से, तो इधर से हमारा जो फोटो है वो जा रहा है उधर की साइड और उधर से यहाँ भी दिख रहा है, तो वो क्या है, इनपुट आउटपुट दोनों में आता है। स्टोरेज मीडिया जो होता है, हार्ड डिस्क है, सीडी है, पेन ड्राइव है, तो आप इसमें डेटा डाल भी सकते हो, स्टोर भी कर सकते हो और वहां से रिसीव भी कर सकते हैं। तो किसमें आता है, इनपुट आउटपुट दोनों में आता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। तो टच स्क्रीन मॉडेम होता है, modulator, demodulator, fax machine, facsimile machine जो होती है वो, एनआईसी कार्ड, वेब कैमरा और स्टोरेज मीडिया जो भी आपका पेन ड्राइव है, हार्ड डिस्क है, CD, DVD, Blu-ray disc, HVD, holographic video disc चलती है, तो वो सारी की सारी डिस्क किस में आती हैं, स्टोरेज मीडिया मतलब परमानेंट जिन पे हम स्टोर कर सकते हैं, तो वो सब के सब किस में आती हैं, स्टोरेज मीडिया वगैरह सब किस में है, ये इनपुट आउटपुट डिवाइस दोनों में आती हैं। और आउटपुट में क्या आता है, monitor, printer, plotter, projector, speaker ये आता है, ठीक है। इनपुट में मैंने आपको ये बताया ही है। अब हम बात करते हैं क्या है अपना है कि पॉइंटिंग डिवाइस में क्या क्या आता है। अब देखिए पॉइंटिंग डिवाइस का सवाल पूछा जाता है कि पॉइंटिंग डिवाइस क्या होती हैं। तो पॉइंटिंग डिवाइस में क्या होता है कि वे डिवाइस जो पॉइंटर को कंट्रोल करती हैं। तो हमारा माउस होता है, माउस में क्या होता है, ऐसे पॉइंटर जो होता है हमारा उसको कंट्रोल करता है। माउस को जैसे ही हम मूव करते हैं तो हमारा पॉइंटर भी क्या होता है, मूव होता है। तो जहां भी जिस किसी ऑब्जेक्ट पे ले जाना है, किसी फोल्डर पे ले जाना है, तो हाँ उसके लिए हम माउस से इसको पॉइंटर को कंट्रोल करते हैं। तो ये किस में आता है, पॉइंटिंग डिवाइस में आता है। ऐसे ही हमारे ट्रैक बॉल होता है, शेप जो होती है वो बॉल की तरह से होती है, लेकिन वर्क पूरा क्या होता है, माउस की तरह से होता है। तो वो क्या होता है, ट्रैक बॉल, वो भी पॉइंटिंग डिवाइस में आता है। टच पैड जो होता है, आपने देखा होगा लैपटॉप पे, जैसे आपने एक्सटर्नल माउस अगर आप यूज नहीं करते हो तो अपनी फिंगर से हम क्या करते हैं, उस जगह पे माउस की तरह वर्क करते हैं। तो लैपटॉप का कीबोर्ड का वो निचला भाग जहाँ पे हम अपनी फिंगर से, उंगली से जहाँ पे हम पॉइंटर को कंट्रोल करते हैं, जस्ट लाइक अ माउस, तो वो क्या होता है, टच पैड होता है। जॉयस्टिक क्या होता है कि तेजी से गेम खेलने के लिए एक हैंडल नुमा एक रिमोट यूज किया जाता है, उसे बच्चे तेजी से गेम खेलने के लिए यूज करते हैं, वो क्या होता है, जॉयस्टिक। और लाइट पेन एक ऐसा सेंसिटिव पेन होता है जिससे डायरेक्टली आप स्क्रीन पे ड्रॉ कर सकते हो। तो ये सारी चीजें किसमें आती हैं, पॉइंटिंग डिवाइस में आती हैं। तो इनमें से पूछा जाता है कि निम्न में से पॉइंटिंग डिवाइस कौन सी है, कौन सी नहीं है। तीन पॉइंटिंग डिवाइस दे दी, चौथी अलग दे दी आपको, ठीक है ना। ये तो आपको ध्यान रखना है, माउस पॉइंटिंग डिवाइस में आता है, ट्रैक बॉल आता है, टच पैड आता है, जॉयस्टिक और लाइट पेन। तो ये बिल्कुल अपने माइंड में फीड कर लीजिए कि कौन-कौन सी पॉइंटिंग डिवाइस होती हैं। तो देखिए माउस होता है, ट्रैक बॉल होता है, ट्रैक बॉल, इसके अलावा टच पैड, फिर क्या है आपका टच पैड के अलावा जॉयस्टिक है, फिर उसके अलावा क्या है अपना लाइट पेन है, ठीक है। Mouse, track ball, touch pad, joystick और लाइट पेन, ये सब किसमें आते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस में आते हैं, ठीक है। ये अब स्टार्ट करते हैं एक एक करके इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस में क्या-क्या पूछा जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कीबोर्ड की। तो देखिए कीबोर्ड में मैं हर एक टॉपिक में आपको ये बताता जाऊंगा कौन-कौन से क्वेश्चन रियली पूछे जाते हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्रिस्टोफर लोथस ने अठारह सौ अड़सठ में इसका आविष्कार किया था। किसका? कीबोर्ड का। इन्वेंटेड बाय क्रिस्टोफर लोथस 1868 में। तो ये रियली पूछा जाता है सवाल, पर आपको आना चाहिए किसने इसका आविष्कार किया, क्रिस्टोफर लोथस ने। कब किया? अठारह सौ अड़सठ में। इसके बाद इसकी प्राइमरी की क्या होती है, A S D F H. ये भी ज़्यादातर नहीं पूछा जाता है, बट आपको पता होना चाहिए कि A S D F G H ये कीज होती हैं। अब ये जो है वर्ल्ड का पहला इनपुट डिवाइस कौन सी थी? तो वर्ल्ड की पहली इनपुट डिवाइस थी पंच कार्ड। वर्ल्ड की पहली इनपुट डिवाइस कौन सी थी जिसके द्वारा इनपुट किया जाता था, वो था पंच कार्ड। पंच कार्ड ही एक ऐसा कार्ड था जिसके जरिए सबसे पहले कुछ भी निर्देश लेकर के और मशीन में डाल दिया जाता था। अब इसका कीबोर्ड का यूज किस लिए किया जाता है? टेक्स्ट एंट्री के लिए। टेक्स्ट का मतलब कुछ भी जो टाइप करते हैं, चाहे वो नंबर है, चाहे वो अक्षर है, कुछ भी वो। नेक्स्ट इसके बाद में इसका लेआउट क्या होता है? तो लेआउट इसका होता है Q W E R T Y, QWERTY. ये क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि कीबोर्ड का बाय डिफॉल्ट लेआउट क्या होता है। तो इसका लेआउट होता है Q W E R T Y, ठीक है, ये लेआउट होता है। आप देखना अपने कीबोर्ड पे ये वाली फिंगर यहाँ आएगी, फिर ये वाली यहाँ पे, फिर ये वाली यहाँ पे, इस तरीके से ये फिंगर्स इस तरह से आती हैं। तो ये क्या है, Q W E R T Y, ऊपर जो आपकी रो होती है कीबोर्ड में वहां पे, ठीक है। तो वो क्या होता है, क्यू आर, ये क्वेर्टी इसका क्या होता है, लेआउट होता है। तो अगर ये सवाल पूछा जाए कि कीबोर्ड का बाय डिफॉल्ट लेआउट क्या होता है, अब लेआउट का मीनिंग क्या होता है, व्यवस्थित होने का तरीका। जैसे हमसे पूछा जाता है कि आपके रूम का लेआउट क्या है, तो लेआउट का मतलब व्यवस्थित होने का तरीका क्या है आपका, आपका मीन्स Computer कहाँ है, Computer टेबल कहाँ रखी हुई है, बुक्स कहाँ पड़ी हुई है, तो व्यवस्थित होने का जो तरीका होता है व्यवस्था का, वो क्या होता है, लेआउट, ठीक है। तो यहाँ कीबोर्ड का लेआउट क्या होता है, Q W E R T Y.
नेक्स्ट इसके बाद में नंबर ऑफ़ कीज कितनी होती हैं एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में, तो हम बात करते हैं 101 से 108 तक। अब कुछ लोग कहते हैं 104 कीज होती हैं, 108 कीज होती हैं, ये ठीक है। तो एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड जो होता है, मानक कीबोर्ड जो होता है, उसमें कितना होता है, 101 कीज होती हैं, 101 कीज होती हैं, ठीक है। अब इसका आंसर आपको क्या है, अपने कॉमन सेंस से भी देना पड़ता है कि ऑप्शन क्या है, उसके हिसाब से भी आइडिया आप लगा लीजिए, ठीक है। अंडर 100 दे रखा है और एक ही अबव 100 दे रखा है, तो अबव 100 वाला जो है वो आइडिया लगा लें कि 101 से लेके 108 तक। अलग अलग कीबोर्ड में क्या होता है, अलग अलग कीज होती हैं, पर स्टैंडर्ड कीबोर्ड जो होता है, एक, एक मानक कीबोर्ड जो होता है, उसमें 101 कुंजी होती हैं। अब देखिए ये वर्ड है टाइपमेटिक। टाइपमेटिक इसे कहा जाता है कि अगर किसी की को आपने कंटिन्यूअसली 10 सेकंड्स तक अगर आपने प्रेस करके रखा हुआ है तो उससे जो भी इनपुट आपने दिया है वो बार बार आपका इनपुट होता है। जैसे किसी की को आपने प्रेस किया और उसको 10 सेकंड दबा के रखा, तो उसके बाद में क्या है, जो भी आप की प्रेस कर रहे हो वो बार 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 वही की अपने आप से टाइप होती है, और इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, टाइपमेटिक कहा जाता है इसको, टाइपमेटिक। बस अपने माइंड में रखना है कि टाइपमेटिक ये काम होता है। नेक्स्ट इसके बाद में ये पूछा जाता है कि कीबोर्ड में सबसे बड़ी की कौन सी होती है, तो सबसे बड़ी की जो होती है, सबसे बड़ी की कौन सी होती है हमारी, स्पेस बार होती है। कौन सी होती है, स्पेस बार। अगर हम बात करें कि अगर एम एस वर्ड में ऑटो कंप्लीट और ऑटो करेक्ट दो फीचर होते हैं, ऑटो करेक्ट का मीन्स अपने आप से सही कर लेता है वो, ठीक है। अगर वोवल्स की जो गलतियां होती है, एरर्स होती हैं ए ई आई ओ यू की, तो आपने स्पेस बार प्रेस किया तो अपने आप से उसको सही कर लेगा, इसे बोलते हैं ऑटो करेक्ट। और ऑटो कंप्लीट का मतलब होता है तीन अक्षर लिखने पे आगे अपने आप से वो उसको शब्द को पूरा कर देता है। तो दोनों ऑटो कंप्लीट और ऑटो करेक्ट किससे होते हैं स्टार्ट, वो स्पेस बार से होते हैं, ठीक है। ये तो स्पेस बार सबसे बड़ी की होती है। नेक्स्ट इसके बाद में एस्केप की का यूज किया जाता है कि कोई रनिंग प्रोग्राम अगर है तो उसको लास्ट इंस्ट्रक्शन जो है उसको स्टॉप करने के लिए, ठीक है, लास्ट इंस्ट्रक्शन जो है उसको स्टॉप करने के लिए किसका यूज करते हैं, एस्केप की का। ये एस्केप होता है, जैसे ये कीबोर्ड है तो यहाँ पे क्या बना होगा, एस्केप। आपका जैसे पॉपअप मेन्यू खुला रहता है, ऐसे राइट क्लिक आप करते हो तो वो पॉपअप मेन्यू किससे हटाते हैं, जब किसी ऑब्जेक्ट पे राइट क्लिक करते हैं तो एक मेन्यू आता है जिसे हम क्या बोलते हैं, पॉपअप मेन्यू बोलते हैं। उस पॉपअप मेन्यू को अगर आपको हटाना है तो एस्केप की का यूज किया जाता है, ठीक है। ये तो एस्केप की का यूज किया जाता है कि जो भी आपने रनिंग प्रोग्राम जो आपका है उसकी लास्ट इंस्ट्रक्शन जो दी है उसको स्टॉप करना है उसके लिए। टैब की का यूज किया जाता है कि आपके कर्सर को 0.5 इंच आपको जंप कराना है। जैसे आपका कोई कर्सर है, अब कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है तो आपने दिया वन टू थ्री फोर इस तरीके से दिया। अगर आपने प्रेस किया टैब तो सीधा यहाँ से और कहाँ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। 0.5 इंच आपको अगर उसको एक बार में टैब की प्रेस करने पे आपको जंप कराना है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, टैब की यूज करते हैं।
एंटर की का यूज़ कहाँ पे किया जाता है कि कोई भी अगर निर्देश है उसको एग्जीक्यूट करना है, जस्ट लाइक ओके बटन आपको प्रेस करना है, आपने कोई काम लिया, एंटर किया, तुरंत वो एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये ऑल्ट की का यूज किया जाता है कैरेक्टर के आस्की कोड को इनपुट करने के लिए। जैसे हम करते हैं alt plus zero one eight eight इस तरीके से, ऑल्ट प्लस फिर करते हैं जीरो वन एट नाइन, ठीक है, इस तरह से। तो ये क्या है, स्पेशल सिंबल या कैरेक्टर हिंदी की टाइपिंग में ये प्रिंट करते हैं। ठीक है, इस तरीके से। तो आस्की कोड के जरिए प्रिंट करते हैं। आस्की कोड का मतलब होता है American standard code for information interchange. तो कीबोर्ड से जो भी अक्षर प्रेस किया जाता है उसका एक स्पेशल कोड होता है। जैसे कैपिटल ए से लेके कैपिटल जेड का होता है, कैपिटल ए से कैपिटल जेड तक का होता है 65 टू 90, और इसका स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक होता है 97 टू 122। ठीक है, ये ऐसे जीरो का होता है कितना 48, वन का होता है 49, ऐसे ये होता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि इसमें ये सिंबल्स होते हैं। तो हर एक की जो होती है कीबोर्ड की, उसका क्या होता है, एक स्पेशल कोड होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, आस्की कोड कहते हैं। अब आस्की कोड क्या है, आस्की कोड का फुल फॉर्म होता है American standard code for information interchange. क्या होता है, American standard code for information interchange, ये इसका मीनिंग होता है। ठीक है, अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि कीज कौन कौन सी होती हैं। तो देखिए न्यूमेरिक कीज जो होती हैं कीबोर्ड में जीरो से लेकर नाइन तक होती हैं, ऊपर होती हैं कीबोर्ड के एक तो यहाँ पे, और एक अलग से न्यूमेरिक क्या होता है, कीपैड होता है। तो दो जगह पे होती हैं नंबर कीज जो होती हैं, एक तो ऊपर होती हैं यहाँ पे और एक क्या होता है न्यूमेरिक कीपैड पे यहाँ पे होती हैं। ठीक है, ये इसके बाद अल्फाबेटिक कीज जो होती हैं वो ए से लेके जेड तक होती हैं। फंक्शन कीज जो होती हैं वो क्या होता है, कीबोर्ड में ऊपर होती हैं। कीबोर्ड जैसे आपका ये है तो यहाँ पे F1 से लेके कितना होगा, F12 तक। ठीक है, ये तो ये सवाल पूछा जाता है कि कीबोर्ड में सबसे ऊपर जो F1 से लेके F12 तक जो कीज होती हैं उन कीज को क्या कहा जाता है। तो उन कीज को क्या कहा जाता है, फंक्शन कीज कहा जाता है। कीबोर्ड में सबसे ऊपर जो स्थित होती है उन्हें फंक्शन कीज कहा जाता है। नेक्स्ट इसके बाद में फिर क्या है, जैसे कि इनका क्या होता है, फंक्शन कीज में क्या होता है कि एक एक की का क्या है, पहले से प्री डिफाइंड वर्क फिक्स है कि अगर आपने ये वाली की प्रेस की तो ये वर्क परफॉर्म होगा, ये काम होगा, ये वाली की प्रेस की तो ये काम होगा। प्री डिफाइंड वर्क उनका पहले से फिक्स है। जैसे F8, F9, F10, जैसे F1 press करते हो तो हेल्प, F2 से रीनेम, F3 से सर्च, F4 से रीडू, जो कुछ भी मिटाया है उसको दोबारा वापस लाना है रीडू, F5 से रिफ्रेश करना है। ठीक है, तो पहले से फिक्स वर्क है उनका, पूर्व परिभाषित प्री डिफाइंड कीज जो होती हैं जिनका पहले से मीनिंग फिक्स है कि ये का ये बटन प्रेस किया तो ये काम होगा, ये वाली फंक्शन की प्रेस की तो ये वाला काम होगा। ठीक है, फंक्शन कीज का प्रयोग कॉम्बिनेशन कीज के साथ शॉर्टकट बनाने के लिए किया जाता है। कॉम्बिनेशन कीज के साथ कैसे, जैसे कंट्रोल प्लस एफ थ्री ऐसे आपने प्रेस कर दिया, ठीक है, ये तो इनका कॉम्बिनेशन कीज के साथ भी यूज करते हैं।
नेविगेशन कीज किसे कहा जाता है? अब नेविगेशन का मतलब होता है कि किसी पेज में या किसी डॉक्यूमेंट में एक जगह से दूसरी जगह जाना है, इधर से इधर जा रहे हो या फिर ऊपर से नीचे आ रहे हो कहीं पे भी, तो इधर उधर मूव करना उसे क्या कहा जाता है? नेविगेशन करना कहा जाता है। अब नेविगेशन कीज में आपका क्या आता है? देखिए, एक तो क्या है आपकी एरो कीज आती हैं, ये अप डाउन जो भी है, अप डाउन राइट लेफ्ट, ये क्या है? एरो कीज। ये आपकी क्या होती है? नेविगेशन कीज होती हैं। मतलब ऐसी की जिनके द्वारा आप अपने डॉक्यूमेंट में कर्सर जो आपका ब्लिंक करता है, इस तरीके से जो कर्सर आता है उसको आप इधर से लेफ्ट से राइट में, अप से डाउन में इधर उधर ले जा रहे हो, टॉप टू बॉटम, तो वो कीज क्या कहलाती है? नेविगेशन कीज। वे कीज जिनके द्वारा कर्सर को मूव किया जाता है इधर उधर, तो वो क्या होता है? नेविगेशन कीज कहलाती हैं। तो एरो कीज से कर्सर को इधर उधर जा सकता है। दूसरा इसके अलावा page up, page down. Page up का मतलब एक पेज ऊपर चले जाता है कर्सर, पेज डाउन का मीन्स होता है एक पेज नीचे आ जाता है कर्सर। होम का मतलब होता है कि आपकी जो भी जिस किसी लाइन में आप काम कर रहे हो उसके फर्स्ट पे कर्सर को ले आएगा। जैसे यहाँ पे कर्सर है, आपने प्रेस किया कौन सा? होम की, तो कर्सर कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे। अगर आपने प्रेस किया एंड की, तो कर्सर कहाँ पे आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, ये तो ये सारी कीज क्या कहलाती हैं? ये नेविगेशन कीज या कर्सर कंट्रोल कीज कहलाती हैं। नेक्स्ट इसके बाद में होता है मॉडिफायर कीज। मॉडिफायर कीज में क्या होता है कि ये कीज जो होती हैं वो साइज को कम ज़्यादा करने के काम आती हैं। जैसे आपने प्रेस किया ए तो ए प्रेस होगा, अगर आपने विद शिफ्ट किया शिफ्ट के साथ में तो ये प्रेस होगा इस तरीके से, तो मॉडिफाई हो गया, मतलब इस तरह से प्रिंट होगा। अगर आपने शिफ्ट के साथ प्रेस किया ए स्मॉल ए को तो वो कैपिटल ए प्रिंट होगा। तो शिफ्ट के साथ में क्या हो गया? मॉडिफाई हो गया। या फिर कंट्रोल के साथ में आपने किया कंट्रोल प्लस इस तरीके से ये ओपनिंग ब्रैकेट अगर आपने प्रेस किया तो उससे क्या होगा, आपका साइज जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और अगर आपने इसकी जगह पे ये वाला ब्रैकेट यूज किया, कौन सा वाला, ये ये वाला क्लोजिंग ब्रैकेट यूज किया कंट्रोल के साथ में, तो जो भी फॉन्ट आपने सेलेक्ट कर रखा है, जो भी टेक्स्ट, उसका फॉन्ट साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ये मॉडिफाई कीज इसलिए कहा जाता है इन्होंने क्योंकि ये कीज क्या है, साइज को डिक्रीज और इंक्रीज करती हैं। दूसरा नेक्स्ट क्या होता है, कॉम्बिनेशन कीज। अब कॉम्बिनेशन कीज इसलिए कहा जाता है कि ये कीज क्या है, दूसरे के कॉम्बिनेशन में चलती हैं। जैसा अभी बताया था, control plus F three, control plus ये सी, इस तरीके से, ठीक है। ये और जो कीज होती है, अब यहाँ पे क्या है, ये कॉम्बिनेशन कीज मॉडिफाई की हो गई, ये क्या है, फंक्शन की हो गई, ठीक है। तो अदर कीज के साथ में जब कॉम्बिनेशन में चलती हैं तो इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है, कॉम्बिनेशन कीज कहा जाता है। कंट्रोल प्लस एफ थ्री, तो एफ थ्री फंक्शन की हो गई, ये क्या हो गई, मॉडिफायर कीज हो गई। तो अब दोनों साथ साथ हैं इसलिए इसे क्या कह रहे हैं, कॉम्बिनेशन कीज। तो ये कीज क्या है, अदर जो कीज होती हैं उनके साथ कॉम्बिनेशन में चलती हैं, इसलिए इन्हें कहा जाता है कॉम्बिनेशन कीज, ठीक है। ये नेक्स्ट होता है टोगल कीज। टोगल कीज का मतलब जो ऑन ऑफ विशेषता वाली कुंजियां। ऑन ऑफ का मतलब इनसे लाइट ऑन ऑफ होती है, मतलब आपके कीबोर्ड जो है आपका वहां पे क्या होता है, तीन लाइट होती हैं इस तरीके से, वन टू थ्री। तो एक तो होती है किसके लिए, कैप्स लॉक, ये कि अगर ये कैप्स लॉक का बटन आपने प्रेस किया तो वहां पे लाइट ऑन हो जाएगी और आप जो कुछ भी टाइप करोगे वो कैपिटल लेटर में आएगा, बड़े अक्षरों में आएगा। आपने दोबारा से कैप्स लॉक को प्रेस किया तो लाइट ऑफ हो जाएगी, फिर क्या छोटे अक्षरों में आने लग जाएगा। दूसरा क्या होता है, दूसरा जो लाइट होती है वो होती है नम लॉक की। नम लॉक जो होता है उसका क्या मीनिंग होता है कि यहाँ पे एक न्यूमेरिक कीपैड होता है आपका, ठीक है, न्यूमेरिक कीपैड। अब वो न्यूमेरिक कीपैड काम करेगा या नहीं करेगा, आपने नम लॉक पे क्लिक किया यहाँ पे तो यहाँ पे लाइट ऑन हो जाएगी, तो ये न्यूमेरिक कीज जो है वो काम करने लग जाएंगी। अगर आपने इसको दोबारा प्रेस किया तो लाइट ऑफ हो जाएगी और ये काम करना बंद कर देंगी, प्रेस करने पे प्रेस वहाँ स्क्रीन पे शो नहीं होगी। तीसरा होता है स्क्रॉल लॉक। स्क्रॉलिंग हो या नहीं हो, स्क्रॉलिंग का मतलब ऊपर से top to bottom, right to left अगर आप जाना चाहते हो तो उसके लिए क्या होता है, स्क्रॉलिंग होती है, ठीक है ना। स्क्रॉलिंग का मतलब आप अपने जैसे ये डॉक्यूमेंट है तो यहाँ पे आपके पास दो स्क्रॉल बार होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार और एक होता है वर्टिकल स्क्रॉल बार। आपने देखा होगा इधर से इधर पेज को अप डाउन करते हैं, राइट टू लेफ्ट करते हैं तो वो स्क्रॉल बार, अगर उसको आप लॉक करना चाहते हो तो उसके लिए तो स्क्रॉल लॉक बटन होता है, उसको क्लिक करते ही यहाँ पे आपकी तीसरी लाइट जो होती है वो भी ऑन हो जाती है। तो ये तीन जो होते हैं कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक, इन तीनों को क्या कहा जाता है, टोगल कीज कहा जाता है। तो टोगल का मीन्स होता है जीरो का वन, वन का जीरो, ऑन का ऑफ, ऑफ का ऑन होता है, ठीक है। टोगल का मीन्स क्या होता है, जीरो का वन, वन का जीरो, ऑन का ऑफ, ऑफ का ऑन, ये होता है। तो ये तीनों जो होती हैं लॉक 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 जिनके पीछे लगा हुआ है, जिनसे तीन तीनों कीज से क्या होता है, लाइट ऑन ऑफ होती है, तो इनको क्या कहा जाता है, टोगल कीज कहा जाता है, ठीक है। स्पेशल कीज में क्या आता है कि इनमें क्या होता है, जैसे एस्केप की है, टैब है, एस्केप से क्या होता है, लास्ट जो आपने इंस्ट्रक्शन दी है उसका स्टॉप करना है, कोई कमांड दी है। टैब का मतलब 0.5 इंच डायरेक्टली आपका कर्सर 5-6 स्पेस आगे चला जाए। एंटर का मतलब कोई काम स्टार्ट करना है। स्पेस बार सबसे बड़ी की होती है। विंडो बटन किसी के साथ में कॉम्बिनेशन में हम विंडो बटन यूज करते हैं। डिलीट की से क्या होता है, डिलीट से कोई भी कैरेक्टर डिलीट करना है, और पॉज का मतलब कोई चीज रोकनी है। अब क्या है, जैसे मान लीजिए हमने कुछ भी टाइप किया, जैसे मैंने लिखा राम, ठीक है, इज, तो यहाँ पे मेरा कर्सर है, अगर मैंने प्रेस किया डिलीट ये, तो इधर से इधर वाली चीज यहाँ से रिमूव होगी, इरेज होगी। और अगर मैंने प्रेस किया क्या, बैक स्पेस बटन, तो बैक स्पेस से क्या होता है कि कर्सर के लेफ्ट हैंड पे जो भी टेक्स्ट है वो क्या होता है, डिलीट होता है। तो बैक स्पेस से क्या होता है, कर्सर के बाईं तरफ की जो शब्द है, जो अक्षर हैं वो मिटते हैं, और डिलीट से क्या होता है, कर्सर के दाईं तरफ के जो अक्षर हैं वो डिलीट होते हैं, ठीक है। ये तो देखिए अब क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे कुंजी पटल मीन्स कीबोर्ड। कीबोर्ड की कौन सी की हमें लाइन की शुरुआत में ले जाती है, ठीक है। तो लाइन के फर्स्ट में अगर हमें जाना है तो कौन सी की हम यूज करते हैं, तो लाइन के फर्स्ट में जाना है तो कौन सी की आती है, होम की आती है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं माउस की। तो माउस जो है वो क्या है, एक स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस है, ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है कि माउस जो है वो क्या है, एक स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइस तो है ही, उसके साथ में क्या है, एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है, ठीक है। ये अब इस माउस को हम क्या कहते हैं, माउस के पॉइंटर को हम क्या कहते हैं, कर्सर कहते हैं, ठीक है। इस तरह से जो ब्लिंक करता है ये ये तो पॉइंटर होता है, जब क्लिक कर देते हैं कहीं पे तो ये क्या कहलाता है, ये कर्सर होता है। ये क्या होता है, कर्सर, ठीक है। ये माउस के पॉइंटर को क्या कहा जाता है, कर्सर। माउस का आविष्कार किसने किया, कब किया, ये पूछा जा सकता है, तो इसलिए इसको जरूर ध्यान रखें। 1964 में, 1964 में डगलस इंजेलबार्ट ने माउस का आविष्कार किया। ये सवाल पूछा जा सकता है कि 1964 में किसने माउस का आविष्कार किया, तो डगलस इंजेलबार्ट ने माउस का आविष्कार किया, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने लकड़ी का माउस बनाया था, 2015-16 के करीब शायद इनकी डेथ हुई थी, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ चौंसठ में इन्होंने डगलस इंजेलबार्ट ने क्या किया, लकड़ी का एक माउस बनाया था। और उन्नीस सौ चौंसठ में ही पहला, विश्व का पहला सुपर Computer आया था, सीडीसी छियासठ सौ, कंट्रोल डेटा कॉर्पोरेशन ने बनाया था। माउस में तीन बटन होते हैं, तीन बटन कौन से होते हैं, तीन बटन होते हैं, लेफ्ट बटन, राइट बटन और क्या होता है, स्क्रॉल बटन। तो एक तो बीच में जो पहिया होता है वो स्क्रॉल बटन होता है, इधर वाला आपका क्या है, लेफ्ट बटन, और इधर वाला क्या है, राइट बटन, ठीक है। अब आप किसी भी फोल्डर पे या फाइल पे, मान लीजिए ये कोई आपका फोल्डर है सॉन्ग का, तो अगर आपने क्लिक किया, राइट लेफ्ट क्लिक किया, तो एक बार लेफ्ट क्लिक करने पे क्या होता है, वो सेलेक्ट होता है, वो ऑब्जेक्ट जो भी कोई भी फाइल या फोल्डर है, माउस का लेफ्ट बटन अगर आपने एक बार प्रेस किया तो वो सेलेक्ट होता है और दो बार क्लिक करने पे वो ओपन हो जाता है। अगर आपने माउस के पॉइंटर को ले जाके और राइट क्लिक किया तो राइट क्लिक करने पे क्या है, जो मेन्यू खुल के आता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पॉपअप मेन्यू कहा जाता है, पॉपअप मेन्यू। माउस के पॉइंटर को किसी ऑब्जेक्ट या किसी फोल्डर पर ले जाकर के राइट क्लिक करने पर एक मेन्यू जो प्रदर्शित होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे कहते हैं पॉपअप मेन्यू। आपने राइट क्लिक किया तो जो मेन्यू खुल के आया उस मेन्यू को क्या क्या कहेंगे, पॉपअप मेन्यू कहेंगे, ठीक है। और एक बार क्लिक, लेफ्ट क्लिक करने से कोई भी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब फाइल फोल्डर सेलेक्ट होता है, और दो बार क्लिक करने पे क्या होता है, वो दो बार क्लिक करने पे ओपन होता है, ठीक है। ये माउस के इसके अलावा और क्या काम होते हैं? देखिए, क्लिक करना, डबल क्लिक करना और क्या है, स्क्रॉल करना। ये तीन मुख्य कार्य होते हैं, क्लिक, डबल क्लिक और क्या है, स्क्रॉल करना। तो एक बार सिंगल क्लिक करना, दो बार क्लिक कर रहे हैं तो डबल क्लिक, और अगर आप उसके व्हील जो है इसको मूव कर रहे हैं, घुमा रहे हैं पहिए को, तो क्या है, स्क्रॉलिंग करना होता है। इसके अलावा और काम क्या होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई ये फोल्डर है ए और इसको आपको बी में कॉपी पे कट पेस्ट करना है, तो हम क्या करते हैं, माउस का पॉइंटर ले जाते हैं, इसको प्रेस करते हैं, माउस के बटन को, लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखते हैं, इसको खींच के कहाँ ले जाते हैं, फिर यहाँ से यहाँ ले जाते हैं, तो इसे कहा जाता है ड्रैग करना। और बटन को छोड़ देते हैं तो ये यहाँ पे पेस्ट हो जाता है, उसे कहते हैं ड्रॉप करना। और माउस का पॉइंटर किसी के ऊपर अगर हम ले जा रहे हैं तो उसे कहते हैं over, H O V E R, H silent होता है। तो ये तीन अन्य कार्य भी होते हैं, ड्रैग करना, ड्रॉप करना और ओवर। और मेनली काम होते हैं क्लिक, डबल क्लिक और स्क्रॉल। अब देखिए माउस तीन तरह के होते हैं, there are three categories of mouse. First is the mechanical mouse, second is the optical and third is the cordless. तो मैकेनिकल माउस का मतलब होता है पुराना टाइप का जो माउस होता था, जिसमें ऐसा होता था इस तरीके से चार टंगस्टन टाइप के ये धातु के ये बने होते थे और बीच में क्या होती थी, बॉल होती थी। तो बॉल अगर क्या है राइट में टच हो रही है इससे, तो पॉइंटर कहाँ जाता था, राइट में जाता था। अगर ऊपर टच हो रही है तो ऊपर जा रहा है, नीचे टच हो रहा है अगर बॉल आपका तो क्या है नीचे जा रहा है, साइड में इधर लेफ्ट में जा रहा है तो लेफ्ट में टच होता था। तो बॉल के हिसाब से वो चलता था, ठीक है। उसके बाद कौन सा आया, सेंसिटिव माउस आया अपना, ऑप्टिकल माउस, जो लेजर या एलसीडी लाइट का यूज करता है, ठीक है। आप देखते हो उसको हाथ पे या कहीं पे भी उसको चलाया जा सकता है। तीसरा जो होता है वो क्या होता है, वो कॉर्डलेस मा, मा, माउस होता है। कॉर्डलेस माउस में क्या होता है, just like your remote control. Remote control में क्या होता है, इंफ्रारेड आपकी निकलती हैं, टीवी से अटैच होकर वहां से आप चैनल बदलते हैं। तो यहाँ पे भी क्या होता है, इसमें इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल का यूज किया जाता है। इसमें एक ट्रांसमीटर होता है, एक रिसीवर होता है, ठीक है। ट्रांसमीटर कंट्रोल क्या है, कमांड देता है, रिसीवर क्या करता है, रिसीव करता है। तो आप माउस को बिना तार के आप उसको यूज कर सकते हो, उसे बोलते हैं कॉर्डलेस माउस। अब देखिए, अब बात करते हैं बारकोड रीडर की। तो बारकोड रीडर की अगर हम बात करते हैं तो बारकोड रीडर होता क्या है। बारकोड रीडर क्या होता है कि आपने देखा होगा कि जब भी आप कुछ भी परचेज करके लाते हो तो आपके जो सामान होता है उसके पीछे क्या होता है, इस तरह के ये कोड बने रहते हैं। इन्हें क्या बोलते हैं, बार कोड बोलते हैं। देखिए इस तरीके से बना होता है, उसके नीचे ऐसे ये नंबर्स लिखे होते हैं। अब बार कोड होता क्या है, बार कोड क्या है, किसी भी प्रोडक्ट का क्या है, स्टैंडर्डाइजेशन सिद्ध करने के लिए एक स्पेशल स्टैंडर्ड होता है। अब इस बार कोड में जो कोई भी आपका प्रोडक्ट है जिस पे बार कोड छपा हुआ है, प्रिंटेड है, उस प्रोडक्ट की सारी इंफॉर्मेशन किस में होती है, इस बार कोड में होती है। जैसे ही कोई इस बार कोड को स्कैन करता है तो उस प्रोडक्ट की जो भी सूचना इसमें होती है बार कोड में, वो सारी की सारी वो एक्सेस कर ली जाती है।
ये बारकोड जो होता है वो दो तरीके का होता है। पहला जो चलता था वो होता था वन डायमेंशन बारकोड। अब आजकल जो चल रहा है वो क्या है, टू डायमेंशन बारकोड। आपने देखा होगा इस तरीके से एक कोने पे वर्गाकार आकृति का स्क्वायर फॉर्म में होता है, जिसे क्या कहा जाता है, क्यूआर कोड कहा जाता है। क्यूआर कोड को ही हम क्या कहते हैं, टू डायमेंशन बारकोड कहते हैं। तो एक होता है वन डायमेंशन, एक बीमीय, ठीक है, और दूसरा होता है टू डायमेंशन। तो एक बीमीय जो वन डायमेंशन होता है उसको बारकोड रीडर से पढ़ा जाता है, इसे कहा जाता है बीसीआर, ठीक है। दूसरा जो होता है क्यूआर कोड, इस क्यूआर कोड को हम क्या कहते हैं, क्विक रेस्पॉन्स कोड कहते हैं। Quick response code, quick response code भी इसको कहा जाता है। इसको किससे रीड किया जाता है, क्यूआर स्कैनर से। आप अब आजकल अपने व्हीकल जो आपका है उसकी आरसी, आपका लाइसेंस जो है वो आप एम परिवहन की साइट पे जाके, एम परिवहन की एक साइट है, वहाँ पे जाकर के आप अपने लाइसेंस और अपनी जो आपकी आरसी है उसका क्यूआर कोड जनरेट करके अपने मोबाइल में रख सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पे आप उसको दिखा भी सकते हैं। और जैसे ही कोई क्यूआर स्कैनर से उसको स्कैन करेगा आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन उस, उनके पास में आ जाएगी और ये वैलिड भी है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, ये ध्यान रखें, आजकल ये क्यूआर कोड में भी क्या है, सूचनाएँ संग्रहित रखी जाती हैं। जो भी इंफॉर्मेशन होती है प्रोडक्ट की या किसी भी चीज़ की, वो इंफॉर्मेशन इसमें स्टोर करके रखी जाती है, ठीक है। ये क्या हो, स्क्वायर फॉर्म में होता है, किसमें, वर्गाकार आकृति में होता है। और आजकल तेजी से ट्रांजैक्शन करनी है, लेन देन करना है, तो उसके लिए कौन से कोड का यूज करते हैं, क्यूआर कोड का। अब सवाल क्या पूछा जाता है कि आजकल तेजी से लेन देन करने के लिए निम्न में से कौन से कोड का यूज किया जाता है, तो वो कौन सा होता है, क्यूआर कोड, ठीक है। क्यूआर कोड में क्या रखा जाता है, सूचनाएँ संग्रहित करके रखी जाती हैं, ठीक है। बार कोड में क्या रखा जाता है, प्रोडक्ट के बारे में सूचनाएँ संग्रहित करके रखी जाती हैं, ठीक है। क्यूआर कोड का फुल फॉर्म क्या है, quick response code. QR code को किससे, किसके द्वारा पढ़ा जाता है, क्यूआर स्कैनर के द्वारा। बार कोड को किसके द्वारा पढ़ा जाता है, बार कोड रीडर के द्वारा पढ़ा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद में आता है ओएमआर। तो ओएमआर में क्या होता है, ओएमआर सीट में क्या होता है, ओएमआर सीट जो होती है आपकी ऑप्टिकल मार्क रीडर जो होता है, इसका काम होता है आपकी ओएमआर सीटों को पढ़ना, ठीक है। लाखों कैंडिडेट जब एग्जाम देते हैं तो उनकी कॉपियां चेक करना इतना पॉसिबल नहीं होता है, तो उनसे कह दिया जाता है कि भाई आपकी जो भी सीट है उस पर आंसर जो है आपका, उसका गोला आपको काला करना है या नीला करना है, ब्लैक या क्या करना है, ब्लू करना है, ब्लैक ऑब्लिक ब्लू करना है। अब क्या है, इस पर ऑप्टिक रेज डाली जाती हैं, प्रकाश की किरण डाली जाती हैं। जिस गोले में से प्रकाश की किरण का वेग परिवर्तित हो जाता है, मतलब इसके जो भी आपका जो रेज डाली डाली जाती है ऑप्टिक रेज, उनका अगर क्या है उसकी स्पीड में कोई चेंज आता है तो उस गोले को पढ़ लिया जाता है, बाकी को छोड़ दिया जाता है। क्यों कि इसमें होता क्या है सिस्टम, जैसे ये हमने क्या कर दिया, काला कर दिया, तो बाकी गोलों में से क्या होगा, उसकी स्पीड बराबर रहेगी।
केवल जो काला किया या नीला किया उसमें चेंज आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ब्लैक कलर जो होता है वो प्रकाश का अवशोषक होता है, एब्जॉर्ब करता है, और ब्लू कलर जो होता है वो क्या करता है, उसको रिफ्लेक्ट करता है। तो जहां भी जिस गोले में से ऑप्टिक रेज डालने पे स्पीड मिसमैच कर रहा है, स्पीड में चेंज आ रहा है थोड़ा बहुत, उसको रीड कर लिया जाता है, बाकी को छोड़ दिया जाता है। तो ओ एम आर जो होता है, एक तो एक पहला क्वेश्चन बनता है कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। दूसरा सवाल पूछा जाता है कि किस काम में आता है, तो ओ एम आर सीटों को रीड करने के लिए। नेक्स्ट इसके बाद में आता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो पहला ही सवाल इसके फुल फॉर्म का बन जाता है कि एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। अब ये होता क्या है कि चेक जो होता है, बैंक का जो चेक होता है, बैंक के जो चेक होते हैं, बैंक चेक, ठीक है, उनके नीचे यहां पे लिखा रहता है ये, ये तो ये नाइन डिजिट्स का कोड होता है, ठीक है, नौ अंकों का एक क्या होता है, ये कोड होता है, ठीक है। कौन सा? M I C R code, magnetic ink character recognition code. इसमें पहले तीन डिजिट क्या बताती हैं, इसमें बताती हैं सिटी, और इसके अलावा ये बताता है सिटी कौन सी है, इसके क्या है, बैंक कौन सी है, और यहाँ पे ये बताता है ये इसकी क्या है, ब्रांच कौन सी है, ठीक है, कौन सी सिटी का चेक, चेक है, कौन सी बैंक का है, कौन सी ब्रांच का चेक है। तो जल्दी से वो क्या है, चेक क्लियर हो जाता है, क्योंकि सिस्टम उसको रीड कर लेता है एम आई सी आर कोड को, और उसे पता लग जाता है सिटी कौन सी है, बैंक कौन सी है और ब्रांच कौन सी है, ठीक है। ये होता क्या है कि चेक को आप क्लियर करोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, पूछेंगे कौन सी सिटी का है, कौन सी बैंक का है, ब्रांच का है। तो चेक के नीचे नौ डिजिट का, नाइन डिजिट का क्या होता है, नौ अंकों का एक स्पेशल कोड होता है जो चुंबकीय स्याही से लिखा होता है, ठीक है, मैग्नेटिक इंक से लिखा रहता है। तो वो जो कोड होता है उसे बोलते हैं एम आई सी आर कोड। उस कोड को पढ़ने के लिए चेक को एक डिवाइस में दिया जाता, लगाया जाता है, वो होती है एम आई सी आर। तो एम आई सी आर डिवाइस क्या करती है, एम आई सी आर कोड को पढ़ करके रीड के और रीड करके और जल्दी से चेक को क्या करती है, क्लियर करती है, ठीक है। तो सवाल आता है कि बैंक चेकों का शीघ्रता से निस्तारण करने के लिए कौन सी डिवाइस यूज करते हैं, तो कौन सी होती है, एम आई सी आर। एम आई सी आर से आप क्या समझते हैं, M I C R stands for, M I C R का फुल फॉर्म क्या है, magnetic ink character recognition. M I C R code कितने डिजिट का होता है, नाइन डिजिट का। बैंक चेकों के नीचे कौन सा कोड लिखा रहता है, M I C R code. M I C R code किस में लिखा के लिए कौन सी स्याही यूज करते हैं, तो कौन सा, चुंबकीय स्याही, मैग्नेटिक इंक यूज करते हैं, ठीक है, जिससे और कोई इसका डुप्लीकेट नहीं बना सके। नेक्स्ट इसके बाद में आता है M C R, S C R, M C R और S C R, magnetic card reader और smart card reader, magnetic card reader और स्मार्ट कार्ड रीडर, इन दोनों का काम क्या होता है, स्मार्ट कार्ड और डेबिट कार्ड जो होते हैं, क्रेडिट कार्ड, उनको रीड करना, उनमें जो इन्फॉर्मेशन है स्टोर्ड है उसको रीड करने के लिए यूज किया जाता है। तो आप कार्ड जो लगाते हो, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, तो उसमें किस में लगाते हो, मैग्नेटिक कार्ड रीडर या स्मार्ट कार्ड रीडर में यूज करते हैं।
नेक्स्ट इसके बाद में आता है स्कैनर। स्कैनर का काम क्या होता है? स्कैनर का काम होता है सॉफ्ट कॉपी को, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज करना। स्कैनर का काम क्या होता है? हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज करना। तो हार्ड कॉपी में मीन्स आपका पेपर में कोई भी चीज़ है, जैसे डॉक्यूमेंट है, ये लिखा हुआ है कुछ भी, इसको स्कैन करके और इसको किसमें चेंज कर देगा? इसको सॉफ्ट कॉपी में चेंज कर देगा। एक इमेज या फिर पीडीएफ या कुछ कुछ भी कुछ भी आप जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो पेपर पे जो कुछ भी है उसकी फोटो खींच के एक इलेक्ट्रोस्टैटिक इमेज बना के और उसको Computer में सेव करता है। ये क्या करता है? स्कैनर। तो ये पूछा जाता है स्कैनर क्या करता है कि आपकी हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज करता है। और प्रिंटर क्या करता है? जस्ट रिवर्स करता है, सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में, मतलब पेपर पे लाता है। हार्ड कॉपी मतलब पेज पे कोई इंफॉर्मेशन है, सॉफ्ट कॉपी का मतलब होता है जो Computer के अंदर है। ट्रैक बॉल क्या होती है? ट्रैक बॉल का मीन्स होता है एक बॉल जैसी बनावट की एक आकृति होती है इसकी, और काम क्या होता है? माउस के समान होता है, पूरा काम माउस के समान होता है। ये किसमें यूज किया जाता है? कैड, Computer एडेड डिजाइन, जहां नक्शे वगैरह ये बनाए जाते हैं, जो आपके आर्किटेक्ट वगैरह होते हैं, जो आपके मकान के नक्शे वगैरह बनाते हैं, तो वहां पे कैड जो होता है Computer एडेड डिजाइन, ठीक है, सिविल वाले इसको यूज करते हैं, सिविल इंजीनियरिंग वाले, तो वहां पे इसका यूज किया जाता है कि जिससे जल्दी से हम डिजाइनिंग कर सकें। तो इसकी बनावट जो होती है बॉल की तरह होती है और काम क्या होता है? जस्ट लाइक अ माउस। तो ये पॉइंटिंग डिवाइस में आता है, ये ध्यान रखें। जॉयस्टिक जो होता है एक रिमोट टाइप में होता है, बच्चे तेजी से गेम खेलते हैं इसे आगे पीछे इधर उधर करने के लिए, उसके लिए। तो वो आपने देखा होगा कि एरोप्लेन में भी क्या करता है, पायलट इधर उधर मूव करता है, वो सब क्या होता है? जॉयस्टिक होता है। तो तेजी से गेम खेलने के लिए बच्चे इसका यूज करते हैं। लाइट पेन जो होता है पेन की आकृति का के समान एक लाइट सेंसिटिव डिवाइस है, जिसका प्रयोग इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में डेटा को इनपुट करने के लिए किया जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में आप डायरेक्टली डेटा इनपुट करना चाह रहे हो तो एक स्पेशल पेन जो होता है वो क्या कहलाता है? Light pen. तो जॉयस्टिक है, ट्रैक बॉल है, लाइट पेन है, सब ये क्या है? पॉइंटिंग डिवाइस है। इसके बाद होता है टच पेन। टच पैड में क्या होता है? ये भी पॉइंटिंग डिवाइस है। लैपटॉप में इसका यूज हम करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि लैपटॉप में वो जो स्थान होता है जहां पे हम क्या करते हैं, अपनी उंगली से, फिंगर से और माउस की तरह वर्क करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? टच पैड कहा जाता है उसको। तो ये सब के सब क्या है? Mouse, track ball, joystick, light pen, touch pad, ये सब पॉइंटिंग डिवाइस में आते हैं। डिजिटल कैमरा जो होता है ग्राफिक्स या वीडियो को कैप्चर करने के काम में आता है। डिजिटल कैमरा जो होता है इनपुट डिवाइस में आता है। डिजिटाइजर जो होता है यूजर द्वारा डेटा को लिखकर इनपुट करने हेतु, जो भी डाटा है उसको लिखने के लिए लिख करके इनपुट किया जाता है, उस पर कुछ भी लिख देते हैं और वो डिजिटल फॉर्म में चेंज हो जाता है। आपने कुछ भी सिग्नेचर किए और वो क्या है उस पैड पे और वो क्या है डिजिट डिजिटल फॉर्म में चेंज हो गया, तो वो क्या कहलाता है? डिजिटाइजर कहलाता है।
माइक आवाज को इनपुट करना, वॉइस को इनपुट करना, ठीक है, जैसे हम सिंगर वगैरह जो कुछ भी गाते हैं, जो लोग गाते हैं या हम टीचिंग कर रहे हैं, तो ये सारी चीज क्या है, वॉइस हमारी रिकॉर्ड हो रही है, किसके थ्रू हो रही है, माइक्रोफोन के थ्रू। ये माइक्रोफोन है आपका। बायोमेट्रिक मशीन इंसान के शरीर के भाग के निशान को इनपुट करना, तो बॉडी के किसी पार्ट को हम क्या करते हैं, उसको किसी मार्क को या जैसे थंब इंप्रेशन होता है तो अंगूठे का निशान जो होता है उसको इनपुट करना, वो क्या होता है, बायोमेट्रिक मशीन। तो इंसान के किसी शरीर के किसी भाग के निशान को जो इनपुट करता है उसे क्या कहते हैं, बायोमेट्रिक मशीन। वो बायोमेट्रिक मशीन भी किसमें आती है, वो इनपुट डिवाइस में। थंब इंप्रेशन मशीन होती है, अंगूठा लगाते हैं, अंगूठे का निशान आता है हमारा थंब इंप्रेशन, तो उसको रीड करता है, तो इसका मतलब इनपुट डिवाइस है, ठीक है। ओएमआर का पूर्ण रूप क्या है, तो इसका पूर्ण रूप क्या होगा, ऑप्टिकल मार्क रीडर। क्या होगा, optical mark reader. Bank cheque के लिए निम्न में से कौन सी तकनीक सर्वोत्तम है, तो बैंक चेक के लिए कौन सी यूज करते हैं, MICR, magnetic ink character recognition, ठीक है, ये यूज करते हैं। बात करते हैं आउटपुट डिवाइस की कि आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी होती है, कैसे कैसे वर्क करती है। तो देखिए आउटपुट डिवाइस में क्या होता है, आउटपुट डिवाइस का मीन्स होता है कि जो आपके आपने कुछ भी डेटा Computer में डाला, Computer ने उसको प्रोसेस किया, प्रोसेस करने के बाद आपको दिखाना है, तो वो क्या होगा, आउटपुट होता है। अब क्या आउटपुट डिवाइस में आपकी कौन कौन सी डिवाइस आती हैं, आपकी आउटपुट डिवाइस में आपका प्रिंटर आता है, प्लॉटर आता है, मॉनिटर, प्रोजेक्टर, स्पीकर, ये सब किसमें आते हैं, आउटपुट डिवाइस में आते हैं। आउटपुट भी दो तरीके का होता है, एक होता है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट, एक होता है हार्ड कॉपी आउटपुट। अगर आपको पेपर पर प्रिंट होकर के कोई इंफॉर्मेशन मिल रही है तो वो हार्ड कॉपी आउटपुट होता है, और अगर आप क्या है केवल मशीन में देख पा रहे हैं, उसको टच नहीं कर पा रहे, आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, स्क्रीन पे दिख रहा है, तो वो क्या कहलाता है, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। तो सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी होती है, मॉनिटर होता है, प्रोजेक्टर, स्पीकर, ये होते हैं। मॉनिटर पे आप देख सकते हो, उसको टच नहीं कर सकते आउटपुट को। स्पीकर में आपको आवाज साउंड को सुन सकते हो पर उसको पकड़ नहीं सकते। आप किसी गाने को पकड़ के आप ये कह दें ये लो भाई हाथ में पकड़ के ये गाना यहाँ पे ये रहा, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते। प्रोजेक्टर पे स्क्रीन पे आपको दिखता है पर आप उसको टच नहीं कर सकते। यहाँ पे क्या होता है, हार्ड कॉपी में पेपर पे आपको प्रिंट होके आता है। प्लॉटर पे क्या होता है, बड़े बड़े नक्शे होते हैं जो वो आपको एक सीट पे या पेपर सीट पे प्रिंट होके आते हैं। तो प्रिंट होके अगर कोई आउटपुट आ रहा है तो वो हार्ड कॉपी आउटपुट है, और अगर क्या है सिस्टम के अंदर चल रहा है, Computer सिस्टम या कहीं किसी भी प्रोजेक्टर पे, तो वो क्या होता है, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट होता है। अब बात करते हैं मॉनिटर की, तो मॉनिटर का आविष्कार किया अठारह सौ सत्तानवे में कार्ल फर्डिनांड ब्रान ने किया। किसने किया? कार्ल फर्डिनांड ब्रान ने किया। ये कोई नहीं पूछता है, कभी कभार पूछा जाता है, बट आपको पता होना चाहिए कि इसने किया था, ठीक है। कार्ल फर्डिनांड ब्रान, आपके माइंड में एक सेट होना चाहिए कि हाँ ये आविष्कारक ये है।
तो 1897 में कार्ल फर्डिनांड ब्रान ने इसका आविष्कार किया, किसका? मॉनिटर का। अब मॉनिटर जो है वो क्या है, कलर के बेस पे हम मॉनिटर को कैटेगराइज करते हैं। तो monochrome monitor, grey scale monitor और colour monitor. On the basis of colour we can categorize monitor in three categories. First is the monochrome monitor, second is the grey scale monitor and third is the colour monitor. Monochrome का मीन्स क्या है? Monitor which use one colour for representation. तो अगर एक कलर यूज करता है तो वो क्या होता है? मोनोक्रोम मॉनिटर होता है। मोनोक्रोम का मतलब एक कलर का यूज करता है, ब्लैक एंड व्हाइट कोई सा भी ऐसे। ग्रे स्केल का मतलब ग्रे स्केल शेड यूज करता है, थोड़ा सा ग्रे शेड्स का यूज करता है तो वो क्या होता है? ग्रे स्केल मॉनिटर होता है। Like just like a monochrome monitor होता, मोनोक्रोम के समान ही है बट ग्रे शेड्स का यूज करता है। और थर्ड जो होता है वो ही होता है कलर मॉनिटर। ये क्या करता है? रेड ग्रीन ब्लू जो कलर होते हैं उनका यूज करता है। तो रेड ग्रीन ब्लू जो कलर होते हैं उनका यूज करता है। आपने देखा होगा पहले जो टीवी चलती थी, पुराने जमाने के गाने आते थे, आपने ब्लैक एंड वाइट सॉन्ग्स आपने अगर सुने हो, अगर आप बहुत ज़्यादा पुराने नहीं हो तो ठीक है, तो वहाँ पे ब्लैक एंड वाइट के गाने चलते थे, देवानंद, फरीदा रहमान, वहीदा रहमान सॉरी, तो उस टाइप के गाने चलते थे। तो वहाँ पे आता था कोई लौटा दे मेरे पुराने दिन, तो वहाँ आपने देखा होगा ब्लैक एंड वाइट स्क्रीन आपको दिखाई देती थी। तो वो होते थे आपके मोनोक्रोम मॉनिटर चलते थे वहाँ पे, मोनोक्रोम क्रोम आपके टेलीविजन सेट हुआ करते थे। फिर उसके बाद में जमाना बदला और धीरे धीरे क्या है आपको कलरफुल आपकी ज़िंदगी में कलर्स आने लगे और आपने देखा फिर वहाँ पे क्या आता है, कलर टेलीविजन टेलीविजन स्टार्ट हुए। तो रेड ग्रीन ब्लू कलर ये स्टार्ट हुए, ठीक है। अब रेड ग्रीन ब्लू क्या है होते हैं, प्राइमरी कलर होते हैं। इनसे बाकी के कलर जो होते हैं वो इनके मिक्सचर से बनते हैं। लाल, हरा और नीला जो कलर होता है ये क्या है, प्राथमिक कलर होते हैं, और इनके जो मिक्सअप से बनते हैं वो कहलाते हैं द्वितीय कलर। तो आपने रेड ग्रीन को मिला दिया, ये अलग कलर बन गया, ग्रीन ब्लू को मिला दिया जैसे अलग कोई कलर बन गया, तो इनसे ही सारे कलर बनते हैं। तो वो वाला मॉनिटर क्या कहलाता है, कलर मॉनिटर कहलाता है, ठीक है। ये अब देखिए ये पूछे जाते हैं, ये ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। जितने भी फुल फॉर्म है तो तकनीक के आधार पर on the basis of technique we can categorize monitor in following categories. तो ये अलग अलग हैं। जैसे पहला क्या था, सीआरटी मॉनिटर था, इस तरह से एक पिक्चर ट्यूब होती थी, एक कैथोड होता था, एक एनोड होता था, इलेक्ट्रॉन मूव करते थे, यहाँ पे एक चमकीला पदार्थ होता था, उससे टकराते थे तब आपको ये स्क्रीन दिखती थी। तो इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछेगा, आपसे बस ये पूछेगा कि सीआरटी का फुल फॉर्म क्या है, तो कैथोड रे ट्यूब, आपको इतना ध्यान रखना है, कैथोड रे ट्यूब।
उसके बाद ये मॉनिटर क्या होते थे, वेट में बहुत ज़्यादा हैवी होते थे, भारी होते थे और बहुत ज़्यादा बिजली खाते थे, इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते थे। तो इसकी बजाय फिर क्या आया, एलसीडी आया। एक सीआरटी जितनी बिजली खाता था या कंज्यूम करता था इलेक्ट्रिसिटी, उतने में पाँच एलसीडी चल जाते थे। तो उसके बाद में फिर एलसीडी आया, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एलसीडी से आप क्या समझते हैं, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। इसमें क्या प्रॉब्लम थी, इसमें आपको क्या होता था कि साइड से ब्लैकिश दिखाई देता था। कोई अगर क्या है तकिया लगा के, पिलो लगा के साइड से देख रहा है तो वो कहता था कि मॉनिटर को इधर घुमाओ, टीवी को इधर करो, काला दिखाई दे रहा है, ब्लैकिश दिखाई दे रहा है। तो वहां पे क्या है लड़ाई झगड़े होते थे कि इधर घुमाओ उधर घुमाओ, परिवार में लड़ाई होने लगी। तो फिर क्या है इसका सॉल्यूशन निकाला टीएफटी मॉनिटर। टीएफटी का मीन्स होता है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। तो एलसीडी में काला क्यों दिखाई देता था, क्योंकि इसका व्यूइंग एंगल ज्यादा था, देखने का जो कोण था, तो बनावट ऐसी थी, इसलिए फिर क्या बिल्कुल फ्लैट बनाया थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। तो टीएफटी का फुल फॉर्म होता है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। उसके बाद आया एलईडी, और ज्यादा बढ़िया दिखाई दे सके, लाइट एमिटिंग डायोड, छोटे छोटे से बल्ब आते थे, उनसे बहुत पूरा अच्छा ही कि आपको स्क्रीन दिखाई देती थी, लाइट एमिटिंग डायोड। फिर उससे और उसका अच्छा बनाया गया वो था OLED, organic light emitting diode, organic light emitting diode. उसके बाद में फिर आया फिर QLED, quantum dot, ठीक है, quantum dot light emitting diode, ठीक है ये। तो इस तरह से आपको इनका नाम ध्यान रखना है। नेक्स्ट इसके बाद में हम बात करते हैं स्क्रीन साइज की। तो मॉनिटर का जो स्क्रीन है वो कैसे नापा जाता है, हमेशा डायगोनली नापा जाता है। कैसे नापा जाता है, डायगोनली, मतलब क्या है, विकर्ण रूप में नापा जाएगा। कभी भी क्या है हॉरिजॉन्टल नहीं नापा जाएगा, वर्टिकल नहीं इसको मेजर किया जाएगा। आपको किस किस तरह से करोगे, डायगोनली करोगे, विकर्ण रूप में इसको नापा जाता है, ठीक है। और मॉनिटर की सबसे छोटी इकाई जो होती है वो क्या होती है, पिक्सल होती है। एक डॉट जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, पिक्सल बोलते हैं उसको, ठीक है, क्या बोलते हैं, पिक्सल। अगर हम बात करें पिक्सल, पिक्सल, इस तरीके से इसको कहा जाता है। और पिक्सल का फुल फॉर्म क्या होता है, पिक्चर एलिमेंट। तो एक जो डॉट होता है उसको हम क्या कहते हैं, पिक्सल कहते हैं। जैसे कोशिका सब शरीर की क्या होती है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है, सेल होती है। सेल से क्या बनता है, टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से क्या बनते हैं, ऑर्गन, ऑर्गन से क्या बनता है, सिस्टम। जैसे कोशिका, कोशिका से आ, क्या बनता है, कोशिका से बनता है ऊतक, ऊतक से बनता है अंग, अंग से बनता है तंत्र, और तंत्र से क्या बनता है, शरीर बनता है। ऐसी परमाणु जो होता है पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण होता है जिसे और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता एवं जिसमें पदार्थ के सभी गुण विद्यमान हो। तो छोटा सबसे जो पदार्थ का गुण होता है परमाणु, परमाणु से अणु, अणु से तत्व, तत्व से यौगिक, यौगिक से पदार्थ। ऐसे ही क्या होता है कि हमारा एक जो डॉट होता है उसे बोलते हैं पिक्सल। स्क्रीन की सबसे छोटी इकाई जो होती है वो क्या होती है, पिक्सल होती है। एक जो डॉट होता है स्क्रीन का ये, तो वो क्या कहलाता है, पिक्सल कहलाता है। और पिक्सल का फुल फॉर्म क्या होता है, पिक्चर एलिमेंट होता है। क्या होता है, पिक्चर एलिमेंट, ठीक है।
अब बात करते हैं रेजोल्यूशन की। तो रेजोल्यूशन का मीन्स क्या होता है कि एक निश्चित इंच, एक इंच में कितने पिक्सल हैं। रेजोल्यूशन का तात्पर्य पिक्सल के घनत्व से होता है, मीन्स डेंसिटी से होता है। डीपीआई में नापा जाता है। डीपीआई का मतलब डॉट पर इंच या पिक्सल पर इंच, ठीक है। अगर हम कहते हैं कि एक इंच में, एक इंच में जैसे मान लीजिए यहाँ पे 10 पिक्सल है और यहाँ पे एक इंच में कितना है, 100 पिक्सल है, तो रेजोल्यूशन किसका ज्यादा होगा, इसका ज्यादा होगा। 100 डॉट अगर हैं तो स्क्रीन ज्यादा बेहतर किसकी दिखाई देगी, इस वाले की। और इसमें 10 ही पिक्सल हैं एक इंच में, तो इसका मतलब इसका रेजोल्यूशन क्या है, कम है। तो एक इंच में जितने ज्यादा पिक्सल हैं वो उसका क्या कहलाता है, रेजोल्यूशन कहलाता है। रेजोल्यूशन का मतलब होता है, रेजोल्यूशन का मीन्स क्या होता है, उसकी डेंसिटी कितनी है कि एक छोटे से एरिया में कितने पिक्सल हैं। तो जितने ज्यादा पिक्सल होंगे स्क्रीन पे उतना ज्यादा रेजोल्यूशन अच्छा होगा, उतनी ज्यादा पिक्चर क्वालिटी अच्छी होगी। और अगर एक एरिया में पिक्सल की संख्या कम है तो रेजोल्यूशन क्या होगा, लो क्वालिटी का होगा। अब देखिए कुछ ये आपने देखे होंगे, आप टीवी देखते हैं, आप मॉनिटर भी यूज करते हैं, तो वहां पे आप उसका जो डब्बा आता है, उसका कवर जो आता है उसको आप देखना और आज ही देखना। इस वीडियो के बाद में आप अपने जो भी घरों में जो आपके टेलीविजन सेट हैं या आपका मॉनिटर का जो डब्बा है, किसी ने अगर नहीं फेंका हो तो उसके पीछे देखना आप, इस तरीके से लिखा रहता है, इस तरीके से। इसका मीनिंग क्या होता है वो अब मैं आपको समझाने वाला हूं। इसका मीनिंग ये होता है कि आपका रेजोल्यूशन कितना है। जैसे अगर आपके घर में एचडी मॉनिटर या एचडी टीवी है तो उसमें क्या होगा, स्क्रीन पर इधर से इधर अगर हम चलेंगे लेफ्ट टू राइट तो 1280 डॉट होंगे एक लाइन में, और 720 क्या होंगे, ऊपर से नीचे डॉट होंगे, ठीक है। ये तो वो होती है एचडी स्क्रीन होती है, हाई डेफिनेशन, जिसमें आपको बहुत अच्छी स्क्रीन आपको दिखाई देती है। लेकिन अगर किसी के पास में फुल एचडी स्क्रीन का मॉनिटर या टीवी है तो उसके में क्या होगा, ऊपर से नीचे अगर हम चलेंगे तो 1900, सॉरी साइड में चलेंगे तो 1920 डॉट होंगे एक लाइन में, और ऊपर से नीचे कितने होंगे, 1080 होंगे। इसका मतलब इससे ज्यादा होंगे। अब जैसे जैसे ये ज्यादा बढ़ता जाएगा आपका क्या होगा, रेजोल्यूशन भी बढ़ता जाएगा। डॉट्स की संख्या जब बढ़ती जाएगी, जैसे 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख, करोड़, ये 3 करोड़ के लगभग आ जाता है यहाँ पे आके, ठीक है। ये होता है 1 लाख, फिर 8 लाख, फिर 10 लाख, 13 लाख, फिर एक 3 करोड़। तो जितने ज्यादा पिक्सल बढ़ते जाएंगे एक निश्चित एरिया में रेजोल्यूशन भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो फुल एचडी में क्या होता है, 1920 इधर से इधर होते हैं और 1080 इधर से इधर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद में फिर क्या होता है, क्वाड एचडी। क्वाड एचडी में क्या होता है, क्वाड एचडी में क्या होता है, 2560 पिक्सल एक लाइन में इधर से इधर होते हैं और 1440 किधर से किधर होते हैं, इधर से इधर होते हैं। अल्ट्रा एचडी में क्या होता है, इधर से इधर कितना होता है, 3840 और ऊपर से नीचे कितने होंगे, 2160। एट के जो होता है उसमें होता है 7680 और इधर से इधर होते हैं 4320।
तो जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे एक एरिया में, एक स्क्रीन पर, उतनी ज़्यादा बेटर क्वालिटी मिलेगी। तो सबसे अच्छी क्वालिटी किसकी होती है? यहाँ पे अगर बात करें तो 8K की होती है, लेकिन ये अभी अप्लाई नहीं हुआ है, ठीक है। लगभग तेरह चौदह लाख रुपए की एक टीवी अभी आ रही है और अभी 8K वाले वीडियो शूट भी नहीं हुए, इतने कैमरे भी अभी नहीं अवेलेबल है, तो अभी 4K तक चल रहा है। सवाल क्या पूछेगा, एचडी से आप क्या समझते हैं? एचडी का फुल फॉर्म होता है हाई डेफिनेशन। फिर पूछा जाता है QHD से आप क्या समझते हैं, तो QHD का मीन्स होता है quad HD, quad high definition. Quad high definition को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो 2K कहा जाता है। 2K को और क्या कहा जाता है? 2K को कहा जाता है क्वाड HD, quad HD। और 4K को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो क्या आएगा? अल्ट्रा HD। क्या आएगा? Ultra HD, UHD। के से मीनिंग क्या होता है इन सब में? के से मीनिंग होता है किलो, किलो का मीन्स होता है 1000। 2K, 4K, 8K ये क्या है? 2K, 4K, 8K क्या है? तो ये क्या है? स्क्रीन के रेजोल्यूशन की या स्क्रीन को दर्शाने की नवीनतम तकनीकें हैं, न्यू टेक्निक्स हैं। किसके लिए? स्क्रीन की नई तकनीक है। स्क्रीन पे, स्क्रीन पे जो पिक्चर है या इमेज है उसको दर्शाने की नई जो टेक्निक है वो 2K, 4K, 8K हैं। किससे रिलेटेड है? ये हमारे प्रेजेंटेशन से, पिक्चर डिस्प्ले करने से रिलेटेड है, ठीक है, ये ध्यान रखना है अपने को। अब देखिए एलसीडी स्टैंड्स फॉर, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एलसीडी का फुल फॉर्म होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। तो क्या होगा? ये आएगा। तो ये जैसे हमारे जो सवाल आते हैं कि ये रहा आपकी स्क्रीन पे दस हजार रुपए के लिए सवाल, तो ये हमारा सवाल क्या है? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। इसका क्या होगा? एक एक सवाल जो है, जैसे आपने देखा होगा कौन बनेगा करोड़पति आता है, कोई और आपके सीरियल आते हैं, तो वहाँ पे एक एक सवाल का बड़े सोच सोच के जवाब दिया जाता है कि यहाँ से हम ऊपर जाएँगे नहीं तो नीचे आ जाएँगे। तो ऐसे ही यहाँ पे क्या करना है हमें, यहाँ पे भी हमें बड़े सोच समझ के जवाब देना है। कभी-कभी आपको ओवर कॉन्फिडेंस में भी आपके सवाल गलत हो जाते हैं क्वेश्चन, इसलिए बड़ा सोच समझ के जल्दबाजी ना करें, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रिंटर की। तो प्रिंटर क्या होता है? सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में चेंज करता है। सॉफ्ट कॉपी मींस जो कुछ भी Computer में है उसको हार्ड कॉपी में पेपर पे आपको ला करके देगा, वो क्या होता है? आपका प्रिंटर होता है। प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। इंपैक्ट प्रिंटर का मीन्स क्या होता है? वो प्रिंटर जो आवाज के साथ प्रिंट करता है, ये क्या है? नॉइज पैदा करता है। और ये क्या होता है? विदाउट नॉइज, कोई भी आवाज नहीं होती है। आपने देखा होगा, आप बस स्टैंड पे अगर कहीं पे जाते हैं, आप कहते हैं लो एक गांधीनगर स्टेशन पे आप गए, जयपुर गए, आपने कहा जयपुर से अजमेर दे दो एक, तो वहाँ पे एक प्रिंटर लगा रहता है वहाँ पे रेलवे स्टेशन पे, और वहाँ पे अगर जनरल की टिकट आप ले रहे हो तो वहाँ पे वो तुरंत बटन दबाता है जयपुर टू अजमेर और वहाँ पे प्रिंटर आवाज करता है खिच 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 करके एकदम से, और आपको एक पतला सा पेपर होता है और वहाँ पे एक होल होते हैं उसमें, उसको फाड़ करके तुरंत दे देता है, लो भैया, और आगे हो जाओ और दूसरे को आने दो। तो वो वाला जो प्रिंटर होता है वो कौन सा होता है? इंपैक्ट प्रिंटर होता है। आप अगर कभी अस्पताल में ओपीडी में गए हैं, आउटडोर पेशेंट डिपार्टमेंट में, वहाँ स्लिप जो कटवाते हैं, ओपीडी रजिस्ट्रेशन स्लिप जो होती है, तो वहाँ पे क्या होता है, वही पतला सा एक कागज होता है और डीएमपी प्रिंटर होता है वहाँ पे, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। वहाँ पे फिर वो आवाज करता है खिंच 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 करके और जल्दी से फिर आपको फाड़ के तुरंत पकड़ा देते हैं, लो। तो वो क्या होता है? इंपैक्ट प्रिंटर होता है। तो ऐसे प्रिंटर जो आवाज के साथ प्रिंट करते हैं, एक नॉइज नॉइज पैदा करते हैं, तो वो क्या होते हैं? इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं। और ऐसे प्रिंटर जो बिना किसी आवाज के प्रिंट करते हैं वो होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। ठीक है, आप ऑफिस में जाते हो, लेजर प्रिंटर लगा रहता है, ई मित्र वाले के पास गए, इंकजेट प्रिंटर होता है, ब्लैक कलर का एक होता है, तो वो प्रिंटर क्या कहलाते हैं? नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं। ठीक है, एटीएम मशीन वाला जो प्रिंटर होता है वो किसमें आता है? नॉन इंपैक्ट में आता है, आवाज नहीं करता है। ठीक है, ये तो इंपैक्ट प्रिंटर का मतलब होता है जो आवाज के साथ प्रिंट करते हैं, और नॉन इंपैक्ट का मतलब होता है जो बिना किसी आवाज के। अब ये तो था आवाज के बेस पे इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रिंटिंग के बेस पे कितने कैटेगरी में बांटते हैं। तो प्रिंटिंग के बेस पे हम बांटते हैं कैरेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर और पेज प्रिंटर। ये तीन प्रकार के होते हैं। कैरेक्टर प्रिंटर वो होता है जो एक बार में सिंगल टाइम पे क्या करता है, सेम टाइम पे एक एक character, character by character print करता है। लाइन प्रिंटर वो होता है जो एक बार एट अ टाइम पूरी लाइन को प्रिंट करता है। पेज प्रिंटर वो होता है जो एक बार में पूरा पेज प्रिंट कर देगा। ठीक है, एक एक कैरेक्टर बाय कैरेक्टर अगर प्रिंट करता है तो कैरेक्टर प्रिंटर है, एक बार में पूरी लाइन प्रिंट करता है तो लाइन प्रिंटर है, और अगर पूरे पेज को प्रिंट कर देता है तो वो क्या होता है, पेज प्रिंटर होता है। ठीक है, ये ध्यान रखें। अब बात करते हैं इसके बाद में कि कैरेक्टर प्रिंटर और पेज प्रिंटर, लाइन प्रिंटर में क्या क्या आता है। तो देखिए, कैरेक्टर प्रिंटर में आपका आता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर। तो डीएमपी प्रिंटर जो होता है वो, तो जहाँ पे मैंने आपको बताया कि रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम पे जहाँ पे जनरल का टिकट लेते हो या ओपीडी स्लिप जहाँ पे आप लेते हो, तो वो जो होल वाले पेपर होता है पतला सा, उसमें खिंच खिंच करके जो आपको काट के देते हैं वो डीएमपी प्रिंटर होता है। तो डीएमपी प्रिंटर क्या होता है, सबसे ज्यादा सस्ता होता है और इसको वहाँ लगाया जाता है जहाँ पे बल्क में आपको प्रिंट देने होते हैं। तो अब आपको पता है ओपीडी रजिस्ट्रेशन में क्या होता है, रोजाना मरीज आते हैं, तो ऐसा प्रिंटर चाहिए जिसकी क्या है कॉस्ट बहुत कम आए। रेलवे में क्या होता है, जनरल टिकट देने हैं आपको तो बहुत सारे लोग आ रहे हैं, तो ऐसा प्रिंटर चाहिए जो सस्ता हो। तो सबसे सस्ता प्रिंटर कौन सा होता है, डीएमपी प्रिंटर होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। मैंने आपको याद इसलिए दिलाया कि वो वाला प्रिंटर होता है जो ऐसे प्रिंट करता है, खिंच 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 ऐसे चलता जाता है, वो वाला है ना ये। तो ये क्या होता है, डीएमपी प्रिंटर। सबसे सस्ता वाला प्रिंटर कौन सा होता है, डीएमपी प्रिंटर होता है। अगर ये पूछा जाए कि सबसे सस्ता प्रिंटर कौन सा, कौन सा होता है, डीएमपी प्रिंटर होता है। डीएमपी से आप क्या समझते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ठीक है, डीएमपी प्रिंटर किस टाइप का प्रिंटर होता है, कैरेक्टर प्रिंटर, कैरेक्टर प्रिंटर और इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है, ठीक है। डेजी व्हील प्रिंटर जो होता है वो भी कैरेक्टर प्रिंटर में आता है, एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट करता है। और ये कैसा होता है, गुलमोहर का जो फूल होता है उसकी आकृति का होता है, शेप ऐसी होती है गुलमोहर के फूल जैसी, इसलिए इसको बोला जाता है डेजी व्हील प्रिंटर, ठीक है। डीएमपी में क्या होता है, ऐसे करके खट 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 करके बटन पड़ते हैं एक एक अक्षर वाले, इसलिए क्या होता है, कैरेक्टर प्रिंटर होता है। तो सबसे सस्ता प्रिंटर कौन सा है, डीएमपी प्रिंटर। डीएमपी का फुल फॉर्म क्या है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ये क्या करते हैं, 30 से लेके 600 कैरेक्टर पर सेकंड ये प्रिंट कर सकते हैं। सीपीएस में इनकी स्पीड नापी जाती है 30 टू 600 कैरेक्टर पर सेकंड, ये इनकी स्पीड होती है। लाइन प्रिंटर जो होता है वो 300 से 3000 लाइन पर मिनट ये इनकी स्पीड नापी जाती है एलपीएम में लाइन पर मिनट। इसमें आता है आपका band printer, chain printer, drum printer. अब चेन प्रिंटर होता है, देखिए ऐसे चल रहा है तो पूरी की पूरी लाइन प्रिंट होती है। ड्रम प्रिंटर है तो उस पर अक्षर इस तरह से लिखे हुए हैं, ड्रम जैसे मूव करेगा तो पूरी की पूरी लाइन प्रिंट होगी, ठीक है, इस तरीके से। तो ड्रम, चेन और बैंड प्रिंटर जो होते हैं वो किसमें आते हैं, वो अपने लाइन प्रिंटर में आते हैं। और लाइन प्रिंटर की कैपेसिटी क्या होती है, 300 टू 3000 लाइन पर मिनट होती है। इसके बाद में हम बात करते हैं अपना नॉन इंपैक्ट प्रिंटर जो बिना किसी आवाज के प्रिंट करते हैं, तो ये पेज प्रिंटर होते हैं। लेजर प्रिंटर जो होता है वो सबसे ज्यादा क्या होता है, पॉपुलर प्रिंटर है। सबसे ज्यादा पॉपुलर अगर प्रिंटर की हम बात करें तो सबसे ज्यादा पॉपुलर प्रिंटर कौन सा है, लेजर प्रिंटर है, ठीक है। सबसे ज्यादा पॉपुलर ऑफिसेज वगैरह में कहाँ पे काम आता है, ये ऑफिसेज वगैरह में काम आता है। और इंक जेट प्रिंटर होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है, फोटो वगैरह इसके लिए। मान लीजिए कि भगवान ने आपकी दुआ कबूल की और आपकी क्या है शादी होने वाली है, तो जो प्रपोजल फोटो आप भिजवाते हैं तो वो किससे होता है, इंक जेट प्रिंटर से। आप कहते हो कि भैया फोटो एकदम चकाचक आना चाहिए, लल्लन टाप वाला, और क्या है हमारे पैसे कितने भी लग जाएं, तो उसके लिए आपको कौन सा प्रिंटर यूज करना पड़ेगा, इंक जेट प्रिंटर करना पड़ेगा। कहीं गलती से आपने लेजर प्रिंटर पे आपने अपना फोटो निकाल दिया तो वो उतना मजा नहीं आएगा। तो हर एक प्रिंटर की एक खासियत है, वो किसके लिए बनाया गया है। लेजर प्रिंटर हम यूज करते हैं कहाँ पे, ऑफिसेज में यूज करते हैं, स्मूथली प्रिंट होता है। आपके ऑफिसर ने कहा कि फटाफट से प्रिंट निकाल के लाओ, तो किससे निकालेंगे, लेजर प्रिंटर से। तो ऑफिसेज में जो प्रिंटर चलता है वो किसमें होता है, लेजर प्रिंटर होता है। इंक जेट प्रिंटर वो जो ई मित्र वालों के पास आप देखते हो, इंक जेट जहां पे नोजल पंप होते हैं, जेट का मतलब एक थोड़ा सा एक कंटेनर होता है और इंक का मतलब उसमें इंक भरी रहती है, जो दो तीन डिब्बियां साइड में लगी रहती है जिनमें इंक होती है, रेड ग्रीन ब्लू, ठीक है, वो वाला जो काले कलर का प्रिंटर होता है वो इंक जेट प्रिंटर होता है, जिसमें फोटो निकलते हैं आपके, ठीक है। वो तो फोटो प्रिंट कराने के लिए इंक जेट प्रिंटर होता है। और ऑफिसेज में या सबसे पॉपुलर प्रिंटर अगर हम बात करें तो लेजर होता है। थर्मल प्रिंटर जो होता है वो एटीएम मशीनों में यूज किया जाता है, इसमें वैक्स के बेस पे क्या प्रिंट किया जाता है, मोम जो होता है उसके बेस पे, तो थोड़ी देर बाद वो प्रिंटिंग क्या हो जाती है, उड़ जाती है। आप देखना एटीएम मशीन से जब स्लिप निकालते हो तो थोड़े टाइम बाद क्या हो जाती है, धुंधली धुंधली सी हो जाती है। तो वो क्या है, एटीएम मशीनों में कौन सा प्रिंटर यूज करते हैं, थर्मल प्रिंटर यूज करते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है।
अब देखिए कैरेक्टर प्रिंटर की हम बात करते हैं तो कैरेक्टर प्रिंटर में क्या होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ये तो मैंने एक ओवरव्यू दिया था, डिटेल में अगर हम बात करें तो कैरेक्टर प्रिंटर जो होता है उसमें एक रिबन कार्टेज यूज की जाती है और सबसे सस्ता होता है। प्रिंटिंग जो होती है वो लेफ्ट टू राइट होती है, इधर से इधर होती है, कहाँ से लेफ्ट से राइट में चलता है, ऐसे चलता है खिंच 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 ऐसे करके, राइट टू लेफ्ट ये होती है, लेफ्ट टू राइट होती है और राइट टू लेफ्ट, मतलब इधर से इधर गया फिर इधर से इधर गया, ऐसे चलता है, इधर से इधर, इधर से खट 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 ऐसे करके। और इसमें क्या होता है, प्रिंट हेड एक होता है जो क्या करता है, जिसमें पिन होती है और उसी से प्रिंटिंग होती है। अब ये क्या होता है, ये आता है seven pin, nine pin, eleven pin, fourteen, eighteen, twenty four, thirty six, इतने वर्जन्स होते हैं इतने पिन का। तो सबसे फास्ट जो डीएमपी प्रिंटर होता है वो 36 पिन हेड का, ऐसा हेड जिसमें 36 पिन होती है वो सबसे फास्ट होता है, ठीक है। और 9 पिन 24 पिन वाला जो होता है वो सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं। सबसे फास्ट कौन सा होता है, 36 हेड वाला, और 9 पिन और 24 पिन वाला जो होता है वो सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। तो इतना ज्यादा भले ही आप याद नहीं रखें, इतना ध्यान रखें डीएमपी प्रिंटर का मतलब डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है, सबसे सस्ता होता है, ठीक है। 80 और 136 कॉलम के दो प्रकार के ये आते हैं। डेजी व्हील जो होता है वो गुलबहार के फूल जैसे होती है, थोड़ा क्या है क्वालिटी अच्छी होती है बट स्लो होता है, ठीक है। और इसमें भी क्या है रिबन कार्टेज यूज की जाती है, दोनों में क्या है रिबन कार्टेज यूज की जाती है। नेक्स्ट इसके बाद लेजर प्रिंटर सबसे लोकप्रिय प्रिंटर है, मींस पॉपुलर प्रिंटर है, सबसे फास्ट है। प्रिंटिंग में ड्राई इंक का यूज किया जाता है, सूखी स्याही का यूज किया जाता है, ठीक है। फोटोकॉपी मशीन की तरह इसकी प्रिंटिंग टेक्निक होती है। प्रिंटिंग क्वालिटी 300 से 600 डीपीआई। अब देखिए प्रिंटर की जो क्वालिटी नापी जाती है वो नापी जाती है डीपीआई में, डॉट्स पर इंच में, ठीक है, डॉट्स पर इंच ये क्वालिटी नापी जाती है इसकी। तो प्रिंटर की क्वालिटी अगर नापने का जो मेजरमेंट का जो आपका वो है तो वो कौन सा है, डीपीआई, डॉट्स पर इंच। स्पीड नापी जाती है character per second, line per minute, page per minute. और क्वालिटी नापी जाती है प्रिंटर की डीपीआई में, dots per inch, not dot square square कुछ नहीं है, कितना आएगा डॉट्स पर इंच ये आएगा। लेजर प्रिंटर में माइक्रो प्रोसेसर लगा रहता है एक, ठीक है, और रैम रोम को अलग से यूज किया जाता है। आप कहते हो ना कि कमांड दे दी आपने लैपटॉप से और लैपटॉप बंद हो गया फिर भी हमारा प्रिंटर प्रिंट कर रहा है, तो क्यों कर रहा है, क्योंकि प्रिंटर में भी एक प्रोसेसर लगा होता है छोटा सा एक, है ना ये, तो उसके पास में रैम रोम भी होती है और वहां से डेटा लेता रहता है और प्रिंटर प्रिंट करता रहता है। आप लोग क्या करते हो, आपने लैपटॉप बंद कर दिया, अब आपका प्रिंटर प्रिंट कर रहा है, आप कहते हो कि लैपटॉप तो बंद कर दिया, प्रिंटर से प्रिंट कैसे निकल रहे हैं, तो प्रिंटर में भी एक माइक्रो प्रोसेसर होता है, प्रिंटर में भी रैम रोम होती हैं, तो उनमें डेटा क्या होता है स्टोर होता है, उसको लाइट मिल रही है तो रैम में डेटा है और रैम से फिर वो डेटा क्या है प्रिंट हो रहा है।
इंकजेट प्रिंटर, इसमें एक नोजल से कागज पर स्याही की बूंदों की बौछार कर टेक्स्ट तथा ग्राफिक्स प्रिंट किए जाते हैं। ऐसे एक नोजल होती है, उसमें इंक भरी रहती है और वो नोजल ऐसे ऐसे चलता रहता है। स्याही की बौछार मतलब इंक जो होती है जेट में, जेट का मतलब एक पंप होता है, उसमें इंक होती है और इंक की बौछारें पड़ती हैं और उससे प्रिंट होता है, ठीक है। अब ये क्या है, ink, inkjet printer colour printer होते हैं, घरेलू घरेलू उपयोग के लिए लोकप्रिय होते हैं। मतलब आपको फोटो वगैरह निकालने उसके लिए ये काम में लिए जाते हैं। बट इनमें समस्या क्या आती है कि अगर इनको आपने ज्यादा दिन रख दिया तो इंक क्लोजनिंग हो जाएगी, इंक क्या है, जम जाएगी। लेजर प्रिंटर और इन प्रिंटरों को आप छोड़ दीजिए कुछ दिन के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट जो ई मित्र वालों के पास रखा रहता है जिसमें तीन डब्बियां होती हैं, प्रिंट निकालते हैं वो आ, फोटो निकालते हैं, तो वो वाला प्रिंटर अगर आपने कुछ दिन के लिए रख दिया तो उसकी स्याही क्या हो जाएगी, जम जाएगी, उसे कहते हैं इंक क्लोजनिंग। थर्मल प्रिंटर क्या होता है, थर्मल प्रिंटर में इंक का प्रयोग नहीं किया जाता है, वैक्स आधारित रिबन से अक्षर प्रिंट होते हैं, मींस कैरेक्टर प्रिंट होते हैं। वैक्स का मतलब मोम। थर्मल प्रिंटर की प्रिंटिंग कागज पर ज्यादा समय तक नहीं रहती है। इस प्रिंटर का उपयोग एटीएम मशीन में किया जाता है, तो ये मैं आपको बता चुका हूं। एक होता है multi function printer. Multi function printer का मतलब होता है प्रिंट, फोटोकॉपी, स्कैनिंग, फैक्स सब उससे हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे प्रिंटर आते हैं जिनमें प्रिंटिंग भी होती है, फोटोकॉपी भी कर सकते हैं, स्कैन भी कर सकते हैं, फैक्स भी भेज सकते हैं, तो वो क्या कहलाता है, मल्टी फंक्शन प्रिंटर कहलाता है। फिर इसके बाद में आता है थ्री डी प्रिंटर। अब थ्री डी प्रिंटर का देखिए ये लोगो देखिए, ये जो लोगो है पीछे जो आ, लिखा हुआ है, यहाँ पे आपने पीछे क्या लिखा हुआ है, Devotion. तो अब ये जो लिखे हुए हैं ये किससे है, थ्री डी प्रिंटर से। आपने मग देखा होगा इस तरीके से, मग, मैंने अपना नाम प्रिंट कर दिया मग पे, ठीक है, ये जय। तो वो किससे प्रिंट करेंगे, थ्री डी प्रिंटर से करेंगे। तो थ्री डी प्रिंटिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसका इस्तेमाल करके, यूज करके थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट बनाए जाते हैं। जैसे मोबाइल का कवर है, किसी मग पे या किसी कप पे आपको प्रिंटिंग करनी है तो वो उसके लिए। प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है तो किसमें मापी जाती है, डॉट पर इंच, ठीक है, डॉट प्रति इंच, डॉट प्रति वर्ग इंच नहीं करना आपको, ध्यान रहे, ठीक है, ये भी नहीं करना, ये भी नहीं करना, क्या करना, डॉट पर इंच। निम्नलिखित में से कौन सर्वश्रेष्ठ ग्राफिकल आउटपुट देता है? तो सबसे ज्यादा ग्राफिकल आउटपुट किसका आएगा? तो डेजी व्हील का नहीं, डॉट मैट्रिक्स का नहीं, प्लॉटर का नहीं, किसका आएगा? सॉरी, ग्राफिकल आउटपुट जो देगा वो क्या देगा, लेजर प्रिंटर देगा आपको, ठीक है, यहां पे अभी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सर्वश्रेष्ठ ग्राफिकल आउटपुट देगा? तो यहाँ पे ग्राफिकल आउटपुट इसमें क्या आएगा, ये लेजर प्रिंटर भी नहीं आएगा। सबसे ज्यादा अच्छा ग्राफिकल आउटपुट जो देगा वो प्लॉटर देगा, है ना ये, ठीक है, कौन देगा, प्लॉटर देगा। डेजी व्हील डॉट मैट्रिक्स ये नहीं देगा। लेजर से भी ज्यादा बेस्ट क्वालिटी का कौन देगा, प्लॉटर देगा। प्लॉटर का मीन्स होता है जिसमें बड़े बड़े नक्शे छपते हैं, आपके बैनर छपते हैं, होर्डिंग वगैरह जो छपते हैं, वो प्लॉटर होता है।
ठीक है, अब एक चीज हमारी इसमें रह जाती है, अपना क्या है, प्रोजेक्टर। तो प्रोजेक्टर में क्या होता है, प्रोजेक्टर में हम क्या करते हैं, जैसे सीपीयू हमारा चल रहा है और सीपीयू से ही हमने क्या कर दिया, एक डिवाइस अटैच कर रखी है प्रोजेक्टर, तो बड़ी स्क्रीन पे हमें प्रोजेक्शन करके वो वहां पे दिखा रहा है, तो वो हमारा क्या होता है, प्रोजेक्टर होता है। ठीक है, ये प्रोजेक्ट कर रहा है बड़ी स्क्रीन पे या दीवार पे आप चला रहे हो। स्पीकर जो होता है वो भी किस में आता है, स्पीकर भी आपका आउटपुट डिवाइस में आता है, साउंड को मतलब क्या करता है, प्रसारित कर रहा है। तो ये हमारे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। तो ये ध्यान रखें कि इनपुट आउटपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं, इनपुट डिवाइस में कौन सा आता है, आउटपुट में कौन सा आता है, इनपुट आउटपुट दोनों में कौन से आते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस कौन-कौन सी होती हैं। ठीक है, जैसे माउस किसने बनाया, डगलस इंजेलबार्ट ने बनाया। कीबोर्ड में कितनी कीज होती हैं, 101 की होती है। एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक कीज को क्या कहते हैं, फंक्शन कीज कहते हैं। क्यू आर कोड का फुल फॉर्म क्या है, क्विक रेस्पॉन्स कोड है। ठीक है, जैसे आजकल एक और कोड चल रहा है, मैं आपको एक, एक चीज और बता देता हूं, जैसे ये चलता है एस एस ओ। ठीक है, ये आप देखते हो एस एस ओ बनाते हो, एस एस ओ I D बनाते हैं हम लोग, ठीक है ना, ये एस एस ओ I D बनाते हैं। तो एस एस ओ का फुल फॉर्म क्या होता है, single sign on, sign in, ये होता है। ठीक है, अब ये पूछ लिया जाता है Computer में, आप जो भी एग्जाम दे रहे हो सब में ये पूछा जाता है कि सिंगल साइन ऑन इन मतलब क्या है कि आपकी एस एस ओ I D से आप उसको एंटर कीजिए, एस एस ओ I D से ये कीजिए। तो अब आपको एस एस ओ I D ही नहीं पता है तो आप नौकरी क्या करोगे आगे जाके। तो आप जो भी वर्क कर रहे हो उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। अब देखिए सब लोग एस एस ओ I D बनाते हैं, अपना एडमिट कार्ड उससे डाउनलोड करते हैं, अपने यूज जितने परमिशन लेटर वगैरह अपना फॉर्म भरते हैं, तो S S O I D compulsory कर दी है आजकल सब में। तो एस एस ओ I D होती क्या है, पहले क्या होता था कि राज्य सरकार की जितनी भी साइट होती थी, जैसे मान लीजिए आपको जाना है किसी वेबसाइट पे जाना है, जैसे हम राजस्थान की बात कर लें हैं तो आपको जन आधार कार्ड अगर आपका डाउनलोड करना है तो पहले जन आधार पे जाना पड़ता था। फूड डिपार्टमेंट का कोई काम है तो फूड डिपार्टमेंट की साइट पे जाओ। आपको और किसी काम के लिए मान लीजिए जैसे राजस्थान संपर्क चलता है राजस्थान में तो वहाँ जाना है तो उसके लिए शिकायत दर्ज करनी है, इस पे जाओ। अगर और कोई काम करना है इस वेबसाइट पे जाओ। तो सरकार ने क्या किया कि सारी की सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पे दे दी। ठीक है, आपको शिकायत करनी है, अपने राशन कार्ड का देखना है, आपको जन आधार डाउनलोड करना है, आपको भामाशाह करना है, कुछ भी काम करना है तो आपको केवल एक यूजर नेम की आवश्यकता है और एक पासवर्ड की आवश्यकता है। ठीक है, तो एक यूजर नेम और पासवर्ड से सरकार की जितनी भी समस्त ऑनलाइन सुविधाएं हैं उनका आप यूज कर सकते हो, उसे कहते हैं एस एस ओ I D. ठीक है, ये तो इस तरीके से हमने आज हम पढ़ा, क्या पढ़ा हमने, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। ठीक है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, इसके बारे में हमने ये पढ़ा। स्टूडेंट की लाइफ में आप एक चीज़ जरूर ध्यान रखिए कि थोड़ा सा धैर्य जो होता है वो बहुत बड़ी चीज़ होता है। आप बच्चे ये पूछते हैं, स्टूडेंट से पूछते हैं कि कितनी क्लास हो जाएंगी, कितना हो जाएगा, कब तक कवर अप हो जाएगा, कैसे हो जाएगा, तो इस चीज़ पे आप ध्यान ना दें, जितना आपका चल रहा है उतना। देखिए एक टीचर जो होता है वो हमेशा वो ध्यान रखता है कि कहाँ तक कितना, जितना हो सके पॉसिबल उतना करते हैं, और जो आपसे प्रॉमिस किया है वो आपको ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।